Hey everyone, welcome back to your favorite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें बच्चों। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम अपनी एनाटॉमी ऑफ कॉकरोच का लास्ट लेक्चर लेने वाले हैं। आज के बाद इस कॉकरोच से हमें छुटकारा मिल जाएगा। लास्ट क्लास में मैंने नर्वस सिस्टम पर ख़त्म किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो कॉकरोच होता है उसका नर्वस सिस्टम उसके फेरिंग्स के जस्ट ऊपर प्रेजेंट होता है। मतलब एक्चुअली नर्वस सिस्टम पूरे बॉडी में, जो उसका ब्रेन होता है वो उसके फेरिंग्स के जस्ट ऊपर प्रेजेंट होता है। वैसे इनकी पूरे बॉडी में इनका नर्वस सिस्टम फैला होता है। अगर इसलिए अगर आप फेरिंजियल एरिया या हेड एरिया को काट भी दे तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इनके पास इनकी बॉडी में नाइन जो है सेगमेंटेड गैंग्लियाज प्रेजेंट होते हैं एज अ नर्वस सिस्टम, जो कि तीन थोरेसिक में होते हैं और सिक्स होते हैं एब्डोमेन में, और ये सारे as a nervous system as a unit की तरह काम करते हैं। तो अगर आप हेड काट भी देंगे तो कॉकरोच मरेगा नहीं, क्योंकि पूरे बॉडी में इनका नर्वस सिस्टम फैला हुआ होता है। आज क्या पढ़ने वाले हैं आज हम लोग? आज हम बात करेंगे सेंसरी ऑर्गन के बारे में। अब इनमें तो बहुत सारी चीजें मैंने आपको बताई दी हैं, जैसे कि मैंने किनके किनके बारे में आपको पढ़ा दिया, मैंने आईज के बारे में आपको पढ़ा दिया। आईज में मैंने आपको क्या क्या बताया था बताओ, क्या क्या डिस्कस किया था हमने आईज में? ये सब हो चुका है बच्चों। आईज में हमने डिस्कस किया था कि कंपाउंड आईज होती हैं। कैसी आईज होती हैं? कंपाउंड आईज होती हैं, पढ़ा था ये हम लोगों ने। इनके में टू थाउजेंड यूनिट्स होती हैं। इन टू थाउजेंड यूनिट्स का नाम हम लोगों ने क्या पढ़ा था? ओमाटीडियम पढ़ा था, ओमाटीडियम के बारे में हम लोग, ठीक है। Each ommatidium is responsible for the formation of one image, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको रैट का जो है वो भी एग्जाम्पल भी बताया था कि सपोज that कि आ, हमको जैसे बहुत सारे 2000 ओमाटीडियम हैं, तो ये क्या करते हैं कि एक पार्ट का इमेज ये बनाएगा, दूसरे पार्ट का इमेज ये बनाएगा, तीसरे पार्ट का इमेज ये बनाएगा, चौथे पार्ट का ये, ऐसे सारे 2000 जो ओमाटीडिया हैं वो अलग-अलग सेगमेंट की इमेज अपने आंखों में बना लेते हैं और फिर वो एक पिक्चर ड्रॉ कर लेते हैं जिसमें एक यूनिट की तरह पिक्चर दिखाई देगी। एक्चुअली छोटी-छोटी इमेजेस बनती हैं और फिर वो सब जुड़कर एक लार्ज इमेज बनाती है। कंपाउंड आईज में देखिए सेंसिटिविटी जो है, देखो सेंसिटिविटी का मतलब ये है कि वो देख तो एक बार में बहुत सारी चीजें सकता है पर रिजोल्यूशन बहुत ही कम होता है। इसका मतलब ये कि देख एक बार में तुम देख सब कुछ पाओगे पर उस जो है साफ नहीं देख पाते हो। हम लोग क्या है देखते जो है तो रिजोल्यूशन अपना बहुत अच्छा है पर सेंसिटिविटी कम है। हम एक बार में एक ही चीज़, एक ही डायरेक्शन की चीज़ साफ देख पाते हैं, पर रिजोल्यूशन एकदम तगड़ा है, जो भी चीज़ देखते हैं वो एकदम क्लियर होती है। So what is a compound eyes? Compound eyes are made up of so many units, that is why it is called as compound eyes. One unit of uh, cockroach eye is called as ommatidium. There are 2000 ommatidium in each eye. One ommatidium is responsible for the formation of image uh, of one part of organism uh, of tree or anything. Then all together they form a one image, but images are blurred. ठीक है, वो एक बार में उन बहुत सारी इमेजेस बना सकते हैं। जैसे इस कमरे में बैठे तो वो इधर की भी इमेज बना लेंगे, उधर की भी इमेज बना लेंगे, इधर की भी इमेज बना लेंगे। तो सारी इमेजेस जब एक साथ बनती हैं तो वो एक गचर पचर मच जाता है और क्या हो जाती है, चीज़ें धुंधली दिखाई देने लगती हैं। ठीक है, तो high sensitivity but less resolution, please ये चीज़ याद रखिएगा। ठीक है, कंपाउंड आइज होने की वजह से ये नॉक्टर्नल विजन आसानी से कर सकते हैं। कोई भी कॉकरोच रात में जब पार्टी होगी बहुत भयंकर गाता है, वो इसलिए क्योंकि इनके पास कंपाउंड आइज होती हैं और इनके पास नॉक्टर्नल विजन होता है। ठीक है, नाउ उसके बाद इनके पास होते हैं एंटीना। ठीक है, इनके पास क्या होते हैं, एंटीना। मैंने आपको बताया था एंटीना के बारे में। इनके पास होते हैं एंटीना। एंटीना फूड लोकेट करने का काम करते हैं। ठीक है, फूड लोकेट करते हैं कि कहाँ जाऊँ, कहाँ ना जाऊँ, क्या खाऊं क्या ना खाऊं, इस टेम्परेचर में जाऊं कि नहीं जाऊं। Basically <coughs> role of antenna is to detect the food and detect the area of food. चलो यहाँ चलता हूँ, शायद यहाँ खाना मिल जाए। तो एंटीना इनको ये बताता है कि इस जगह पे जाओ और इस जगह पे ना जाओ। ठीक है, okay. Maxillary palp, maxillary palp, maxillary palp वो जो है मैंने आपको इनके माउथ पार्ट में पढ़ाया था। मैक्सिलरी पैल्प का ये फंक्शन होता है कि ये फूड का नेचर जो है वो पता लगा सकते हैं और फूड का ये भी लोकेशन पता लगा सकते हैं। ओके, दूसरे होते हैं लेबियल पैल्प्स। ठीक है, लेबियल पैल्प्स जो आ, इनके आ, क्या कह सकते हैं होठ के पास होते हैं। लेबियल पैल्प्स जो होते हैं these are responsible for the locate the prey. ठीक है, ये क्या करते हैं, ये लोकेट करते हैं प्रे को, मतलब ये शिकार को ढूंढते हैं। ठीक है, ओके, तो दे लोकेट द प्रे. ठीक है, लोकेट द प्रे, शिकार कहाँ है इनका। Okay okay, anal cerci, anal cerci, ठीक है, दो टाइप के एनल सर्काई तो मेल और फीमेल दोनों में होता है, बस एनल स्टाइल मेल में होता है, फीमेल पे नहीं होता। ये क्या करता है, विंड और वाइब्रेशन को पता लगाता है। किसको पता लगाता है बच्चों? विंड और वाइब्रेशन को। ठीक है, विंड और वाइब्रेशन को पता लगाने का काम इसका होता है। विंड और वाइब्रेशन का मतलब ये है कि ठंडी है कि गर्मी है कि बरसात है कि हवा है, तूफान है, कहाँ जाऊँ कहाँ ना जाऊँ, ज़्यादा हवा में जाऊँगा तो उड़ जाऊँगा। तो कुल मिला के टेम्परेचर विंड डिटेक्शन करते हैं कि कहाँ किस एनवायरनमेंट में उनको मीटिंग करनी है, किस एनवायरनमेंट में उनको मोल्टिंग करनी है, किस एनवायरनमेंट को बच्चा देना है। तो हर एनवायरनमेंट के लिए इनको कौन सेंस करवाता है? ये सेंस करवाते हैं एनल सर्काई। ऐसा ही इनके पास होता है एक एनल स्टाइल। एनल स्टाइल क्या करता है? एनल स्टाइल जो, जो स्टाइल मारे, तो कौन ज़्यादा स्टाइल मारता है? मेल ज़्यादा स्टाइल मारता है। तो anal style is responsible for the reproduction. किस चीज़ के लिए होता है? रिप्रोडक्शन के लिए होता है। तो एनल स्टाइल जो है अपने को ऐसा दिखाता है कि मेल बहुत सुंदर है ताकि फीमेल उसके पास हो जाए। पूरे एनिमल किंगडम में तुमको पता है फीमेल कभी भी इतनी सुंदर नहीं होती। एक्चुअली देखो ह्यूमन बीइंग की बात छोड़ दें हम लोग, ह्यूमन बीइंग की बात हटा दो तुम, ह्यूमन बीइंग की बात तो हम कर ही नहीं रहे। ह्यूमन में लड़कियां सजती हैं वो उनका इच्छा है, पर लड़कियां नेचुरली सुंदर होती हैं यार। मतलब ये तो यूनिवर्सल ट्रुथ है कि जो फीमेल बॉडी होती है वो ज़्यादा सुंदर होती है as compare to the male. इसलिए कोई भी लड़की जो है अगर वो थोड़ा जो है, मैं ये कहती हूँ कि कोई भी लड़की जो है वो जनरली लड़कों को पसंद आ जाती है, पर हर लड़का लड़की को पसंद नहीं आता। हर वही लड़का लड़की को पसंद आता है जो अच्छे से अच्छे से टिप टॉप रहता है, बना ठना रहता है। तो इसलिए पूरे एनिमल किंगडम में इवन ह्यूमन बीइंग में जो मेल होते हैं उनको ज़्यादा तैयार होना पड़ता है। अगर ह्यूमन बीइंग को हम हटा दें तो बाकी पूरे एनिमल किंगडम में मेल्स को हमेशा सुंदर ही बनाया जाता है। जैसे कि कॉकरोचेस, ए सॉरी मोर, ठीक है, पिकॉक्स जो होते हैं उनका मेल हमेशा सुंदर होता है, पंखों वाला होता है, जबकि फीमेल इतनी सुंदर नहीं होती है। फीमेल तो विल डिसाइड कि कौन मेरे साथ जाएगा कौन मेरे साथ नहीं जाएगा। फीमेल का एक छत्र राज है, उनको जो चाहिए वो चाहिए, ठीक है, वो देखती है कौन सा मेल सबसे सुंदर है। तो एनिमल किंगडम में मेल्स को सुंदर बनाया जाता है, इसलिए एनल स्टाइल जो है वो मेल को दी गई ताकि वो फीमेल कॉकरोच को अट्रैक्ट करके उसका जेनाइटल पाउच खोलकर अपने स्पर्म उसको डोनेट कर सके। सो ये होते हैं इनके sensory organ, antenna, eyes, labial palp, maxillary palp, anal cerci और एनल स्टाइल। इतनी बातें सबको क्लियर हो गई। ओके बच्चों, तो ये हुआ सेंसरी सिस्टम के बारे में। नाउ अब हम बात करेंगे Reproductive System के बारे में। Let's start. क्या होती है कहानी? तो कॉकरोच जो होते हैं ये डायोशियस होते हैं। डायोशियस का मतलब क्या होता है? इनके में मेल और फीमेल दोनों वेल डेवलप्ड होते हैं। ओके, इनके में मेल और फीमेल दोनों वेल डेवलप्ड होते हैं और अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो ये इनके में मेल अलग दिखाई देगा और फीमेल अलग अलग दिखाई देंगे, ठीक है, डन। तो इसका मतलब ये कि हमको मेल भी पढ़ना पड़ेगा इसका और फीमेल भी पढ़ना पड़ेगा। लुक एट this cockroach, ये मीटिंग कर रहे हैं, इस प्रकार से मीटिंग करते हैं। Let's start. Cockroach की हम लोग थोड़ी सी कहानी सुनते हैं। हम लोग पढ़ते हैं मेल Reproductive System के बारे में। आ जाओ रे आ जाओ, पढ़े मेल Reproductive System के बारे में। जगह ही नहीं है क्या? जगह ही नहीं है क्या? उफ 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 उफ, ये कैसे हो सकता है, ये कैसे हो सकता है? चलो यहीं पे बता देती हूँ मैं तुम लोगों को। यहाँ पे एक आधा ब्लैंक पेज होगा मेरे पास। ये हो गया ना गैंग्लिया वाला, ये कहानी क्लियर हो गई ना। मैं यहीं पे तुम लोगों को मेल Reproductive System बता देती हूँ। आ जाओ, पेज नहीं है मेरे पास, क्या करूँ मैं, एनाटॉमी तो चली रही है। मेल Reproductive System, आ जाओ बच्चों, मेल Reproductive System देखते हैं हम लोग क्या होता है। देखो <clears throat> देखो ये एक कॉकरोच की बॉडी है, ठीक है, ये एक कॉकरोच की महाशय की बॉडी है, ठीक है, ये इनका जेनाइटल पाउच है, यहाँ पर ये स्पर्म रिलीज करते हैं। थोड़ा अजीब सा बन गया इजंट it? हम्म, अच्छा सा बनाते हैं। ये एक महाशय कॉकरोच की बॉडी है, ठीक है, महाशय कॉकरोच बन जाओ भैया, क्या है तुमको, क्या परेशानी है? हम्म, ओके ठीक, चलिए शुरू करते हैं स्ट्रक्चर हम लोग। देखिए मेल Reproductive System कहां से कहां तक फैला होता है? मेल Reproductive System फैला होता है फोर्थ से टेंथ सेगमेंट तक। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, ठीक है। मेल Reproductive System चौथे से दसवें सेगमेंट तक फैला हुआ रहता है। मैं थोड़ा इसको ब्रॉडर कलर से बनाती हूँ, देन यू लाइक इट। चलो थोड़ा सा ब्रॉड बनाती हूँ, इतना ठीक है, इतना, इतने भी तो कर ले सितम। चलो बनाए। ओके यार, ये इतना ही क्यों हुआ, फिर से इतना ही हुआ यार, क्या परेशानी है इसको, ये होता ही नहीं है, इसको क्या परेशानी है। ओके बारह तेरह चौदह, ठीक है, इतना काफी है। हाँ okay, let's start make the cockroaches. Augie and cockroaches देखा होगा आप लोगों ने, पर उसका Reproductive System नहीं देखा होगा, तो टेंशन नहीं लेना, अभी Reproductive System दन्न से ड्रॉ कर ही दे रही हूँ मैं तुम लोगों के लिए। ये क्या हो जाता है यार, चलो Reproductive System इनका फोर्थ से टेंथ सेगमेंट तक है। कितना है बच्चों? फोर्थ से टेंथ सेगमेंट तक है। ध्यान से देखना, ये बहुत ही चौड़ा Reproductive System हो गया। आज Reproductive System लग रहा है कि भगवान ही मालिक है इनका। हाँ आप ठीक बना है। Okay, now listen to me very carefully. इनका Reproductive System है फोर्थ से टेंथ सेगमेंट तक। कहां से कहां तक है बेटा? फोर्थ से टेंथ सेगमेंट तक। इनके पास होते हैं टेस्टिस, ठीक है। तो इनका सेगमेंट है one two three four five six seven eight nine और टेंथ, ठीक है। तो फोर्थ से लेकर टेंथ सेगमेंट तक फैला हुआ है। ये पूरा एब्डोमिनल एरिया है, ठीक है, ये पूरा अपना एब्डोमिनल एरिया है। अब वन टू थ्री, ठीक है, इनके पास ट्राइलोब्ड टेस्टेड टेस्टिस होते हैं, ठीक है, ट्राइलोब्ड टेस्टिस होते हैं, it is like that only, ठीक है। तो इनके पास कैसे टेस्टिस हैं बच्चों? इनके पास टेस्टिस का पहले लोकेशन देख लेते हैं। टेस्टिस कहाँ से कहाँ तक प्रेजेंट है बच्चों? टेस्टिस इनका प्रेजेंट होता है फोर्थ से सिक्स सेगमेंट में, ठीक है, फोर्थ से सिक्स सेगमेंट में इनका टेस्टिस प्रेजेंट होता है, ट्राइलोब्ड होता है, एलोंगेटेड होता है। अब बेटा टेस्टिस का फंक्शन क्या है बोलेंगे?
टेस्टिस क्या बनाता है बोलिए? टेस्टिस करता है स्पर्मेटोजेनेसिस, इजंट इट? टेस्टिस का काम क्या है मैडम? टेस्टिस का काम है स्पर्मेटोजेनेसिस करना, स्पर्म का फॉर्मेशन करना, ठीक है। अब भैया मान लो कि इसने स्पर्म कर लिया तो स्पर्म को बाहर भी तो निकालना पड़ेगा। हाँ मैडम निकालना तो पड़ेगा है। तो ये जिस ट्यूब से स्पर्म को बाहर निकालते हैं उसे हम कहते हैं वासा डिफरेंस। क्या कहते हैं बच्चों? वासा डिफरेंस, वासा डिफरेंशिया, कुछ भी कह सकते हैं। नाउ अब ये दोनों वासा, थोड़ा सा वासा डिफरेंस को बड़ा बना देते हैं, ठीक है, इसे आप कहते हैं vasa deferens. Now the vasa deferens is going to be joined and they form the ejaculatory duct, ठीक है। Now this ejaculatory duct is going to open outside, ठीक है। ये कहाँ से ओपन होती है? ये ज्वाइन हो गई और इन्होंने क्या बना लिया? इजैक्यूलेटरी डक्ट। बिल्कुल ध्यान से समझिएगा क्योंकि अभी स्ट्रक्चर जो है वो कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। डन। तो आपका जो स्पर्म है इन दोनों ने ज्वाइन होकर क्या बना लिया? Ejaculatory duct. And all the sperm जो यहाँ से आ रहे हैं वो इजैक्यूलेटरी डक्ट के पास जाएँगे। पर अब आप ध्यान से समझना, इजैक्यूलेटरी डक्ट के पीछे मेरे बच्चों, मेरे बच्चों, मेरे लाल, ध्यान से सुनो, इजैक्यूलेटरी डक्ट के जस्ट पीछे एक डब्बा प्रेजेंट होता है। द डब्बा is called as seminal vesicle. पीछे तो मैं तुम्हें बता नहीं सकती, बट let it be, मैं डब्बा यहीं पर बना देती हूँ। डब्बा बनाते हैं यार, हम्म, हम्म, चलो। तो इजैक्यूलेटरी डक्ट के पीछे एक डब्बा प्रेजेंट होता है जिसे हम कहते हैं सेमाइनल वेजाइकल। क्या कहते हैं बच्चों इसको? इसे हम कहते हैं सेमाइनल वेजाइकल, ठीक है। सेमाइनल वेजाइकल कहाँ प्रेजेंट होता है? इजैक्यूलेटरी डक्ट के पीछे, ठीक है। अब जितना भी स्पर्म है जो सेमाइनल वेजाइकल में जाने वाला है या जा रहा है या चला गया है, उसको क्या क्या चाहिए? अब यहाँ पे स्पर्म भर गया है, यहाँ पे स्पर्म भर गया है, डन। पर अब इस स्पर्म को हमारे पास कुछ न्यूट्रिशन चाहिए कि नहीं चाहिए? अब ये जो आपको दिखाई दे रहा है एट, इसको अपन जोड़ लेते हैं, थोड़ा सही रहेगा, ये दोनों जोड़, जोड़ लेते हैं, ठीक है, ये सही है, ओके। अब आप क्या देख रहे हैं, वासा डिफरेंशिया की जंक्शन पे जहां पे इजैक्यूलेटरी डक्ट खुल रही है वहां पर एक मशरूम शेप की ग्लैंड होती है। ध्यान से समझना, वहां पर एक मशरूम, किस कलर से बनाऊं यार, हाँ ब्लू ही ब्लू हो जाता है इसमें कलर, ठीक है, ये I think okay है। यहाँ पर एक मशरूम शेप की ग्लैंड होती है, it is like that only, ठीक है, ध्यान से समझना बात को। यहाँ पर एक मशरूम शेप की ग्लैंड होती है और इस मशरूम शेप की ग्लैंड में दो टाइप की ट्यूब्स होती हैं, ठीक है। At the junction of vasa deferentia और at the junction of ejaculatory duct and vasa deferentia there is presence of mushroom shape gland, ठीक है। इस, इसे आप क्या कहते हो, एक मशरूम शेप ग्लैंड है, मशरूम शेप्ड ग्लैंड, ठीक है। मशरूम शेप्ड ग्लैंड का नाम क्या है बच्चों? इसका नाम होता है यूट्रिकुलस। ओके, अब इसमें दो प्रकार की ट्यूब प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, इनमें दो प्रकार की ट्यूब प्रेजेंट होती हैं। अब देखो बेटा ऐसा है, ध्यान से समझना है। अब ये जो स्पर्म आपके पास है, इस स्पर्म को हमें कंटिन्यूअसली क्या देना है? न्यूट्रिशन देना है, ठीक है। स्पर्म को हमें क्या देना है? न्यूट्रिशन देना है। एंड अगर आपको न्यूट्रिशन देना है तो आप कुछ ऐसी चीजें निकालोगे ताकि न्यूट्रिशन मिले, ठीक है। तो अगर आप ट्यूब्स देखो, ध्यान से देखो, इसमें दो प्रकार के ट्यूब्स आपको दिखाई दे रहे हैं। आपको ये दिख रहे हैं लॉन्ग ट्यूब्स, ठीक है, ये दिख रहे हैं लॉन्ग ट्यूब्स, और ये वाले दिख रहे हैं आपको शॉर्ट ट्यूब्स। दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं? इन दोनों के अलग-अलग फंक्शंस होते हैं। समझो बात को कि जब आपका स्पर्म एक बक्से में स्टोर हो जाता है, this is called as seminal vesicle. Not exactly अभी स्टोर नहीं हुआ है, अभी हम ये मानते हैं कि स्टोर नहीं हुआ है, ठीक है। अभी सिर्फ हमको क्या बनाना है, अभी हमको बक्सा बनाना है, ठीक है। Let me make the Buxa only. अभी अब आपका स्पर्म स्टोर नहीं हुआ है, ठीक है। अभी आपका स्पर्म कहाँ पर है? इजैक्यूलेटरी डक्ट में है। ये बक्सा है, ठीक है, जिसे सेमाइनल वेसिकल कहते हैं। अभी आपका स्पर्म जो है वो इजैक्यूलेटरी डक्ट में भरा हुआ है, भरा हुआ है स्पर्म, ठीक है। This is sperm. अब इस स्पर्म को क्या चाहिए? कंटिन्यूअसली न्यूट्रिशन चाहिए, चाहिए कि नहीं चाहिए? स्पर्म को क्या चाहिए? कंटिन्यूअसली क्या चाहिए मेरे बच्चों? न्यूट्रिशन चाहिए। तो ये जो ट्यूब्स मशरूम शेप की आपको दिखाई दे रही हैं, ये क्या-क्या प्रोवाइड करती हैं? मशरूम ग्लैंड्स जो हैं, इसको आप कहते हैं मशरूम ग्लैंड्स, ठीक है। मशरूम ग्लैंड्स क्या प्रोवाइड करती हैं? मशरूम ग्लैंड प्रोवाइड करती हैं न्यूट्रिशन। बेटा देखो, स्पर्म जो है अभी बच्चा है, ठीक है, जब मैं छोटा बच्चा था, ठीक है, तो कौन आपको न्यूट्रिशन देता था? मशरूम ग्लैंड आपको न्यूट्रिशन दे रही थी, ठीक है, ताकि आप डेवलप हो जाए, ओके। उसके बाद ये मशरूम शेप की जो ग्लैंड है, ये एक ऐसा भी सिक्रीशन देती है ताकि स्पर्म ग्लूड हो जाए, ठीक है। स्पर्म क्या हो जाए? ग्लूड। ग्लूड का मतलब क्या हो जाए? चिकना, चिपक जाए, और ये बना लें स्पर्म बॉल। क्या बना लें बच्चों? Sperm ball. समझ में आ गई बात कि ये जो मशरूम ग्लैंड है ये न्यूट्रिशन तो देती ही देती है अपने सिक्रीशन से, साथ ही साथ ये कुछ ऐसे सिक्रीशन भी देती है ताकि स्पर्म जो है वो आपस में चिपक जाए और वो एक स्पर्म बॉल, ठीक है। मे बी बहुत सारे बच्चों को मेरी हैंडराइटिंग समझ में नहीं आती और वो बहुत परेशान होते हैं कि उनको नोट्स चाहिए। बेटा ये वाला चैप्टर तो आपको पूरा एनसीईआरटी में से पढ़ना है और नेक्स्ट चैप्टर में नोट्स दे दूंगी। इतना स्क्रीनशॉट लीजिए जरा। चलो बच्चों, अब आप क्या देख रहे हो इसमें, थोड़ा सा इसको मैं और दूसरे कलर से कर देती हूँ, मे बी ये विजिबल ना हो आपको। इसमें रेड वाली कुछ बड़ी बड़ी ट्यूब्स दिख रही है जिन्हें आप कहते हैं लॉन्ग ट्यूब्यूल्स, और कुछ ब्लैक वाली दिख रही है जिन्हें आप कहते हैं शॉर्ट ट्यूब्यूल्स, ठीक है। अब ये लॉन्ग ट्यूब्यूल्स क्या करती हैं बच्चों, ये लॉन्ग ट्यूब्यूल्स क्या, पहले शॉर्ट ट्यूब्यूल्स के बारे में बात करते हैं। शॉर्ट ट्यूब, अभी स्पर्म कहाँ पर है आपका? अभी आपका जो स्पर्म है वो है अभी वासा डिफरेंशिया में। वो क्या करेंगे, सबसे पहले जो शॉर्ट ट्यूब्यूल है ये देगी आपको, यहाँ पे लिखती हूँ ना यार, शॉर्ट ट्यूब्यूल्स क्या देंगी, कहाँ पे जगह यार, हाँ, तो मशरूम ग्लैंड में दो ट्यूब है, एक है शॉर्ट और एक है लॉन्ग। शॉर्ट देगी न्यूट्रिशन, क्या देगी बच्चों? शॉर्ट देगी अपने को न्यूट्रिशन, ठीक है, शॉर्ट अपने को देगी न्यूट्रिशन, और लॉन्ग क्या करेगी? ग्लूड करेगी, चिपकाएगी, ठीक है। तो आपको जब न्यूट्रिशन जो है बढ़िया दे दो आप, अभी वासा डिफरेंशिया में स्पर्म रखा हुआ है, जो छोटी वाली ग्लैंड है वो बढ़िया से न्यूट्रिशन स्पर्म को देती रहेगी, स्पर्म जो है हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त हो जाएगा, खा पी के नौजवान हट्टा कट्टा जो है अपना हो जाएगा लड़का, ठीक है। तो अब ये जो स्पर्म खा पी लिए हैं, उसके बाद जो लॉन्ग वाली है ये सिक्रीशन निकालेगी। अरे यार ये बहुत ही मोटा पेन सेलेक्ट हो रहा है, ठीक है। अब ये जो लॉन्ग ट्यूब है ये निकालेगी सिक्रीशन, ठीक है, क्या निकालेगी बच्चों? सिक्रीशन। सिक्रीशन निकालेगी तो सपोज that कि ये अपना स्पर्म है, स्पर्म को जो है चारों तरफ से चिपका लेगी, ठीक है, ओके। तो ये स्पर्म के ऊपर फर्स्ट लेयर बना देगी, क्या बना देगी? फर्स्ट लेयर, फिर ध्यान से समझो। और यहाँ पर स्पर्म क्या होंगे? ग्लूड होंगे, ठीक है, क्या होंगे बच्चों? ग्लूड स्पर्म, चिपके हुए स्पर्म होंगे, ध्यान समझो। वासा डिफरेंशिया और इजैकुलेटरी जंक्शन पर, इजैकुलेटरी डक्ट की जंक्शन पर मशरूम शेप की ग्लैंड है। मशरूम शेप की ग्लैंड में दो ट्यूब्स होती हैं, शॉर्ट एंड लॉन्ग। जो वासा डिफरेंशिया में जो स्पर्म भरा हुआ है उसको खाना पीना खिला के मजबूत करो, तंदुरुस्त करो, आगे जाके उसको अपनी प्रजातियां बढ़ानी है। फिर उसके बाद जो लंबी वाली है वो क्या करेगी, वो एक स्टिकी सा सब्सटेंस रिलीज करेगी, ठीक है, क्या रिलीज करेगी? एक स्टिकी सा सब्सटेंस रिलीज करेगी ताकि आपके स्पर्म जो हैं वो क्या हो जाएं, ग्लूड हो जाएं। क्या हो जाएं बच्चों? ग्लूड हो जाएं। तो मशरूम ग्लैंड जो होती है, ध्यान से समझना, आ, मैं यहाँ पर ये मिटा दे रही हूँ, यहाँ क्लियर हो गया ना ये सबको। तो मशरूम ग्लैंड क्या होती है, ये सबसे पहला लेयर बनाती है, ठीक है। अच्छा, तो लॉन्ग ट्यूब क्या करेगी, लॉन्ग ट्यूब मशरूम ग्लैंड की सिक्रीशन निकालेगी, ठीक है, जिसे आप, जिससे क्या हो जाएंगे, स्पर्म ग्लूड हो जाएंगे। यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, स्पर्म चिपक जाएंगे आपस में, और इसे ही आप कहते हो बच्चों स्पर्मेटोफोर। क्या कहते हो? Spermatophore. Done. Then what is spermatophore? It is nothing, it is nothing बच्चों, इसके अंदर आपके स्पर्म चिपके पड़े हैं, ठीक है, दिस इज स्पर्म, ठीक है। और ये स्ट्रक्चर किसका है? ये स्ट्रक्चर है स्पर्मेटोफोर का। अब देखो क्या है ना कहानी, ऐसा क्यों किया आप लोगों ने? देखो अपने पास जो कॉकरोच होते हैं इनके पास एक्सटर्नल जेनिटेलिया कहने के लिए कुछ भी नहीं होता। अब ह्यूमन मेल के पास कहानी क्या है कि इनके पास मेल पेनिस होता है, तो ये आसानी से स्पर्म को जो है वो फीमेल को डोनेट कर सकते हैं। पर ये बहुत परेशान, हैरान परेशान जानवर हैं, इनके पास अब ये लिक्विड स्पर्म जो है ऐसे फैला देंगे तो स्पर्म फैल जाएगा और एक्यूरेट जगह पर पहुंचेगा ही नहीं। तो ये क्या करते हैं, पहले एक जगह पर चिपका लेते हैं और उसके अराउंड एक लेयर बना लेते हैं, एंड द ग्लूड स्पर्म, और it is also called as sperm ball, और इस स्ट्रक्चर को स्पर्म बॉल या स्पर्मेटोफोर कहते हैं, जो कि मशरूम ग्लैंड बनाती है। ये स्पर्मेटोफोर बनाया किसने बच्चों? Who makes the spermatophore? The mushroom gland. किसने बनाया है स्पर्मेटोफोर? मशरूम ग्लैंड ने बनाया है, ठीक है। अब एक स्पर्मेटोफोर के तीन लेयर्स होते हैं, ठीक है। वन स्पर्मेटोफोर, यहां पे लिख रही हूं, वन स्पर्मेटोफोर, ठीक है, हैज हैज थ्री लेयर्स, ठीक है। कितनी परतें होती हैं? थ्री लेयर्स होती हैं, ठीक है। अब ये हमारे महाशय स्पर्म पड़े हुए हैं, ठीक है, ये हैं हमारे स्पर्म। स्पर्म के ऊपर पहली लेयर किसने बनाई है? स्पर्म के ऊपर पहली लेयर किसने बनाई है? ये बनाई है मशरूम ग्लैंड ने। किसने बनाई है बच्चों? मशरूम ग्लैंड ने। मशरूम ग्लैंड को आप यूट्रिकुलस ग्लैंड भी कहते हैं। तो स्पर्मेटोफोर के ऊपर जो है, spermatophore is nothing, it is a bunch of sperm, ठीक है। तो इसके ऊपर पहली लेयर कौन बनाता है? मशरूम ग्लैंड बनाती है, ठीक है। अब ये जो स्पर्मेटोफोर हैं ये यहाँ पे स्टोर रहते हैं, ये यहाँ पे स्टोर रहते हैं, स्टोर रहते हैं, स्टोर रहते हैं, ठीक है। आप सेमाइनल वेसाइकल में स्टोर हैं अपने। अब जब भी मौका मिलता है कि अब इनको अपना डोनेट करना है तो ये कभी सिंगल स्पर्म नहीं भेजते, ये अपने जो है गोले फेंकते, तोप के गोले फेंकते हैं ये, ठीक है। स्पर्मेटोफोर्स को फेंकते हैं। What is spermatophore? Group of bunch of sperms. It is surrounded by three layers. First layer secreted by the mushroom gland. अब स्पर्मेटोफोर कहां पर आ गया मेरे लाल? स्पर्मेटोफोर आ गया इजैकुलेटरी डक्ट में। स्पर्मेटोफोर कहां पर आ गया है हमारे पास? इजैकुलेटरी डक्ट में। जो है सेमाइनल वेसाइकल में भरा हुआ था, फिर जब जरूरत पड़ी तो वो इजैकुलेटरी डक्ट में आ गया, ठीक है। सेमाइनल वेसाइकल इजैकुलेटरी के पीछे होता है। देन सेकंड फर्स्ट लेयर कौन सिक्रीट करता है? First layer secreted by the mushroom gland. First layer कौन सिक्रीट करता है? मशरूम ग्लैंड, ठीक है। दूसरी लेयर कौन सिक्रीट करता है? ठीक है, अब आपका स्पर्म कहां पर है, स्पर्मेटोफोर कहां पर है? सेकेंड लेयर कौन सिक्रीट करता है? पहली बना लेते हैं अपन लोग पहले इसके बारे में। ये स्पर्म बना लो, ये हो गए, ये हो गए, ये हो गए, ठीक है। ये रेड एक लेयर हो गई। दूसरी लेयर कौन बनाएगा? दूसरी लेयर, दूसरी layer secreted by the ejaculatory duct, secreted by ejaculatory duct. समझ में आ गई बात? तो दूसरी जो लेयर है वो इजैकुलेटरी डक्ट के की वजह से बनेगी, ठीक है। तो पहली लेयर बनाई मशरूम ग्लैंड की लॉन्ग वाली ट्यूब्स ने, दूसरी लेयर बनाई इजैक्यूलेटरी डक्ट ने, और तीसरी लेयर कौन बनाएगा? अब ये चले आ रहे हैं, ठीक है, ये चले आ रहे हैं, चले आ रहे हैं, चले आ रहे हैं, ये ओपन हो गए यहाँ पे, ठीक है। ये क्या है अपना? ये है अपना जेनाइटल पाउच, ठीक है। ओहो, ये है अपना genital pouch, this is our genital pouch, ठीक है। ये क्या है अपना? जेनाइटल पाउच। डन, क्लियर हो गई बात। ये ये है अपना जेनाइटल पाउच। अब यहाँ पर स्पर्मेटोफोर रिलीज हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर स्पर्मेटोफोर क्या हो चुके हैं बच्चों? रिलीज हो चुके हैं, जिनके पास दो लेयर होती हैं, ठीक है। ये दो लेयर वाला स्पर्मेटोफोर यहाँ पे रिलीज हो गया है। नाउ अब आप ध्यान से समझना, मशरूम ग्लैंड के ऊपर आपको एक ऐसी ग्लैंड दिखाई देगी, मशरूम ग्लैंड के ऊपर कौन से कलर से बनाऊं? I am very much limited to colours बच्चों। Let me select which colour, ये ठीक है, ये ठीक है। मशरूम ग्लैंड के ऊपर जस्ट यहाँ पर आपको एक ग्लैंड दिखेगी, ये देखो ऐसी, हाँ ऐसी कलर कर देती हूँ मैं, ये इसे आप कहते हो फेलिक ग्लैंड। क्या है इसका नाम बच्चों? फेलिक ग्लैंड, ठीक है, इसका नाम है फेलिक ग्लैंड। फेलिक ग्लैंड की जो ओपनिंग है वो है ये, ठीक है, यहाँ पर देखो, कहाँ पर ओपन करूँ यार, ठीक है, फेलिक ग्लैंड की ओपनिंग है ये, this is the opening of phallic gland. Okay, this is the opening of phallic gland. Listen to me very carefully, this is the opening of phallic gland, ठीक है, ये है ओपनिंग फेलिक ग्लैंड की। तो फेलिक ग्लैंड तीसरा, ये देखो फेलिक ग्लैंड जो है, ये फेलिक ग्लैंड जो है ये तीसरा लेयर बनाएगी, ठीक है, फेलिक ग्लैंड जो है ये तीसरा लेयर बनाएगी, बना दो तीसरा लेयर फेलिक ग्लैंड का ये, ठीक है। So third layer secreted by the third layer, ठीक है, थर्ड लेयर किसके द्वारा सिक्रीट की गई? Third layer secreted by the phallic gland, ठीक है, ओके। तो how many layers present into the spermatophore? तीन लेयर। रेड वाली किसने सिक्रीट की? मशरूम ग्लैंड। देखो लिखा हुआ है, मैं हाईलाइट करते जा रही हूँ, मशरूम ग्लैंड ने। पर्पल वाली किसने सिक्रीट की? इजैकुलेटरी डक्ट ने। थर्ड वाली किसने सिक्रीट की? फेलिक ग्लैंड की, ठीक है। और आपका जो स्पर्मेटोफोर है, ये स्पर्मेटोफोर है, this is the structure of spermatophore, ये आपका जेनाइटल पाउच में आ गया। ये क्लियर हो गया सबको कि स्पर्मेटोफोर में तीन लेयर होती हैं, फर्स्ट अंदर वाली मशरूम ग्लैंड से, सेकंड वाली इजैकुलेटरी डक्ट से, इजैकुलेटरी डक्ट में ही बनेगी वो, ठीक है, और थर्ड वाली कहाँ बनेगी? इन द जेनाइटल पाउच, बाहर निकल के, ठीक है। अगर इजैकुलेटरी डक्ट में स्पर्म नहीं है तो वो सेमिनल वेसिकल में रेस्ट कर रहा है, जब मन करेगा तो इजैकुलेटरी डक्ट में आ जाएगा, ठीक है। ये कहानी क्लियर हो गई सबको। नाउ अब यहाँ पर ये मिटाऊं थोड़ा सा क्या, हम्म, ये नोट डाउन हो गया सबका, ओके। नाउ अब ध्यान से देखो, ध्यान से, ओके डन। अब देखो अगर मैं कॉकरोच के रिप्रोडक्शन की बात करूं, ठीक है, listen to me very carefully, मैंने यहाँ पे लगा, ये देखो, ये देखो कॉकरोच का जो मीटिंग होता है वो कैसा होता है, पीछे से पीछे की ओर होता है, ठीक है। देखो क्या है, इनके साथ बेचारे लोगों के साथ परेशानी ये है कि इनके पास कोई एक्सटर्नल जेनिटेलिया जैसा कुछ नहीं है, नहीं है। तो इनके बॉडी में बहुत सारे ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको हम जेनिटेलिया मान सकते हैं, but exactly they are not genitalia because they don't have external genitalia, but they have some chitinous plates. What they have? They have some chitinous plate at the dorsal side of the body. अब ये जो काइटिनियस प्लेट हैं ये कुछ भी हो सकते हैं, जैसे कि काइटे स्क्लेराइट्स के बने हुए हो सकते हैं। और ये काइटिनियस प्लेट एक कॉकरोच अपने मेल कॉकरोच फीमेल कॉकरोच से अटैच कर लेता है और फिर स्पर्म डोनेट करता है। They do not, they do not have, uh, external genitalia बच्चों। अगर आप, uh, स्ट्रक्चर भी देखो, जैसे खैर स्ट्रक्चर तो मैं आपको दिखाती हूँ, पहले जो मैं बता रही थी वो बता लूँ। तो इनके पास ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर होते हैं, हम्म, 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 ठीक है, ओके। सो इनके पास ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर होते हैं। Let me draw this, ठीक है, ओके, ये इनका स्यूडोपेनिस है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर होते हैं, ओके ओके, ये काइटिनियस स्ट्रक्चर होते हैं। इनको आप क्या कहते हो, ध्यान से समझो, ओके, इनको आप इकट्ठा क्या कह देते हो, इन सबको इकट्ठा आप कहते हो गोनेपोफाइसिस। क्या कहते हो इसको आप, गोनोपोफाइसिस, ठीक है, गोनोपोफाइसिस। और यही इकट्ठा जो है एग्जैक्टली ये क्या कहलाते हैं, एक्सटर्नल जेनिटेलिया। क्या कहलाते हैं, external genitalia. Now listen to me very carefully, male cockroach do not have any external genitalia. They have some chitinous structure at the end of their body. It, these chitinous structure helps in the attachment of body or helps in the attachment of male body to female body. और ये कुछ भी हो सकता है, आपको स्ट्रक्चर लर्न करने की जरूरत नहीं है, बहुत सारे नाम भी हैं इसके। इनको आप गोनोपोफाइसिस या external male, external male genitalia कहते हो। That's it. इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है इसमें। फिर से रिवाइज करवा देती हूँ एक बार। मेल ध्यान से देखो, मेल शुरू होता है कौन से सेगमेंट से, चौथे सेगमेंट से दसवें सेगमेंट तक। टेस्टीज इनका होता है चौथे सेगमेंट से छठवें सेगमेंट तक। टेस्टीज इनका इलोंगेटेड होता है, ट्राइलोब्ड होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस करता है। इनके टेस्टीज से दो पाइप्स निकलती हैं जिन्हें हम वासा डिफरेंशिया कहते हैं। Then these vasa deferentia going to join and they will open into the common duct called as ejaculatory duct. But there is a dabbe like structure called as seminal vesicle present behind the ejaculatory duct. So, uh, the seminal vesicle is responsible for the storage of sperm. किस चीज के लिए होता है ये? स्टोरेज के लिए होता है। तो जब तक इजैकुलेटरी डक्ट में स्पर्म को नहीं देना है तो आप सेमिनल वेसिकल में स्टोर करके रख सकते हो। So at the junction of the vasa deferentia and the exact purple one and black one, there is a flower shaped gland called as mushroom gland. It is also called as utricular gland. There are two tubes present in the mushroom gland. One is the long tube and one is the short tube. Short tube provide the nutrition to the sperm and long tube provide the Uh, provide a sticky secretion so that the sperm going to glue together, and the mushroom gland form a first layer around the sperm, and then the structure of this structure is called as spermatophore. Spermatophore is nothing, it is a group of sperm. So because the cockroach do not have external genitalia, so they have to, uh, deliver the spermatophore or bunch of the, uh, sperm to the female body. ठीक है ना, नहीं तो फैल जाएगा। उसके बाद <clears throat> स्पर्म स्पर्मेटोफोर बना के सेमिनल वेसिकल में स्टोर करो, सीजन आएगा तो इजैकुलेटरी डक्ट को देते जाओ, ठीक है। दूसरा लेयर, जब जैसे ही ब्रीडिंग सीजन आया वैसे ही जो फर्स्ट लेयर वाला स्पर्म था उसको हमने इजैकुलेटरी डक्ट को दे दिया। इजैकुलेटरी डक्ट ने एक सिक्रीशन निकाला और स्पर्म के ऊपर दूसरी लेयर बना ली। अब इजैकुलेटरी डक्ट ने जो है जेनाइटल पाउच पे दो लेयर वाला स्पर्मेटोफोर रिलीज कर दिया। अब जेनाइटल पाउच पे एक फेलिक ग्लैंड होती है, उसकी ओपनिंग होती है यहाँ पे, फेलिक ग्लैंड अपना सिक्रीशन देगी और फिर वहां पे तीसरी लेयर बन जाएगी। जेनाइटल पाउच के नीचे there are some chitinous structure called as external genitalia, they helps in the mating of the male and female because male cockroach do not have any type of external genitalia, so they help in the attachment called as gonapophysis. Now अब हम देखते हैं अपने एनसीईआरटी का डायग्राम। बच्चों आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, देखो ध्यान से देखो, ये है टेस्टिस, कौन सा कलर लूं यार, ओके, ये है आपका testis, listen to me very careful, ये है आपका टेस्टिस, देख रहे हैं। अब ध्यान से देखो, जो मैंने पढ़ाया है वही चीज आपके इसमें लिखी हुई है। टेस्टिस दिख गया आपको, ये आपको फेलिक ग्लैंड दिख गई, फेलिक ग्लैंड की ओपनिंग आपको दिख गई, this is the opening of phallic gland, this is the opening of phallic gland बच्चों, दिस, ये देखो ओपनिंग ऑफ फेलिक ग्लैंड, ठीक है, and this is the opening of ejaculatory duct. दो पीले पीले दिख रहे हैं, एक ओपनिंग है फेलिक ग्लैंड की और एक ओपनिंग है आपके इजैकुलेटरी डक्ट की, ठीक है। नाउ ये पीली वाली है आपकी इजैकुलेटरी डक्ट, ठीक है, ये जो भूरी वाली है ये है आपकी वासा डिफरेंशिया। इसके जस्ट पीछे क्या होता है, सेमिनल वेसिकल, जो आपको, जो आपको दिखाई नहीं दे रहा है, जो आपको दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। उसके बाद आप देखो at the junction of this, ठीक है, at the junction of vasa deferentia and ejaculatory duct there is a mushroom shaped gland, जिसमें आपको दो ट्यूब्स दिख रही हैं, स्मॉल ट्यूब जो क्या दिखती है nutrition to the sperm, long tube आपको क्या देती हैं, लॉन्ग ट्यूब आपको चिपकाती हैं, स्पर्मेटोफोर बनाती हैं और पहली लेयर सिक्रीट करती हैं, ठीक है। उसके बाद इजैकुलेटरी डक्ट में जब वो वन लेयर वाला स्पर्मेटोफोर आता है तो दूसरी लेयर बनती है, ठीक है। उसके बाद एनल सर्कस तो आपको पढ़ाई दिया है, कॉडल स्टाइल। नाउ ये देखो काइटिनियस स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहे हैं, स्यूडोपेनिस, टाइलेटर्स, ठीक है, फाइले, फाइलोमियर, ये सब किसकी तरह बिहेव करते हैं, ये बिहेव करते हैं as a external genitalia which helps in the attachment of male and female reproductive और मेल और female body. So this is all about the male reproductive system of the cockroach. तो ये कहानी आपको मेल वाली शायद क्लियर हो गई होगी। अच्छा, मैंने अगर बताया होगा तो ठीक है, नहीं तो अभी फिर से एक बार बता देती हूँ कि जो फेलिक ग्लैंड्स होती हैं इनको हम कॉन्ग्लोबेट ग्लैंड्स भी कहते हैं बच्चों। क्या कहते हैं फेलिक ग्लैंड्स को? फेलिक ग्लैंड्स को हम कॉन्ग्लोबेट ग्लैंड्स भी कहते हैं। थोड़ा सा हम्म, ठीक है, तो इन्हें हम क्या कहते हैं, अरे यार बार बार जी लिखने का बहुत ही गड़बड़ सिस्टम हो रहा है, इन्हें हम कहते हैं कॉन्ग्लोबेट ग्लैंड, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों, कॉन्ग्लोगेट, कॉन्ग्लोबेट ग्लैंड। तो अगर हम टिपिकली एक मेल का स्ट्रक्चर बनाएं कि how many opening male has, तो एक तो पहले ये जेनाइटल चैम्बर आप बना लो, ठीक है, जेनाइटल चैम्बर आपने बना लिया। अब बनाइए, चलिए देखिए कितने कितने ओपनिंग्स होते हैं, आ जाओ देखें हम लोग। सबसे पहले ओपनिंग होती है एनस की, इजंट इट, ये हो गई एनस। अब बताइए क्या खुलता है, एक ओपनिंग होती है इजैकुलेटरी डक्ट की, ठीक है, इजैक्यूलेटरी डक्ट की, ठीक है। उसके बाद एक हम्म, होता है अपना conglobate gland, okay, so this is the opening of conglobate gland, bate gland, ठीक है, डन। इतनी बात सबको क्लियर हो गई कि जो जेनाइटल पाउच है, this is what, this is the genital pouch बच्चों। ये वाला हिस्सा क्या है, this is called as genital pouch, ठीक है। जेनाइटल पाउच में, जेनाइटल पाउच में तीन ओपनिंग होती है। अगर आप यहाँ देखें तो ये हो गई एक इजैकुलेटरी डक्ट की, ये हो गई फेलिक ग्लैंड की, और एक होती है एनस की, ठीक है, यहाँ पे दिख नहीं रहा है। एक ये टिटिलेटर आपको दिखाई दे रहा होगा, अगर आप एनसीईआरटी का डायग्राम खोलोगे तो वहां पे आपको क्लियर हो जाएगा। टिटिलेटर इज व्हाट, पता आपको ये क्या होता है, ये वाले काइटिनियस प्लेट स्ट्रक्चर ये क्या करते हैं, ये फीमेल को अट्रैक्ट करने का काम करते हैं। आजा आजा मेरे पास, ठीक है। तो थोड़ा बहुत अट्रैक्शन का ऐसा कोई स्यूडोपेनिस का काम है नहीं, टिटिलेटर का काम ये होता है कि थोड़ा सा अट्रैक्ट करने का काम करता है, ठीक है, ओके। तो ये सारी कहानी आपको एक एक लेबलिंग क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि लेबलिंग से आपके एग्जामिनेशन में सवाल पूछा जा सकता है और वहां पर आप फंस सकते हैं। तो लेबलिंग जो है आपको एक एक चीज क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, जैसे टेस्टीज क्या होता है, फेली ग्लैंड क्या होती है, इनमें स्मॉल एंड लॉन्ग ट्यूब्यूल्स जो मशरूम ग्लैंड के हैं वो क्या करते हैं, सेमिनल वेसिकल का काम क्या है, वासा डिफरेंशिया का काम क्या है, इजैकुलेटरी डक्ट, फैलोमियर्स क्या होते हैं जिनको हम एक्सटर्नल जेनिटेलिया या गोनाडोफाइसिस भी कहते हैं, ठीक है। ये सारे आपको लेबलिंग एक एक चीज अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। नाउ बच्चों let's start with the female reproductive system. Let's start female reproductive system शुरू करते हैं। फीमेल Reproductive System बना लें क्या एक बार? फीमेल Reproductive System, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, शायद हाँ ये है। Let's start with the female reproductive system. आज हम पढ़ेंगे फीमेल Reproductive System के बारे में। आ जाओ बच्चों देखते हैं क्या है फीमेल Reproductive System. ओके, अब हम फीमेल Reproductive System के बारे में शुरू करने वाले हैं। ऐसा ही एक जेनाइटल पाउच जरा बनाना, बना लिया आपने, जेनाइटल पाउच बन गया। इधर का जेनाइटल पाउच I don't know कि मेरा क्यों, आ ये क्या हुआ, ये क्या हुआ बाबा, ये क्या हुआ, ठीक है। खैर थोड़ा सा और बड़ा बनाना ही पड़ेगा इसको। चलिए देखते हैं, Okay, I think this is more than enough for you. ठीक है, let's start with the genital pouch. अब हम देखते हैं सबसे पहले कि फीमेल Reproductive System जो है कॉकरोच का वो कौन से कौन से कौन से से कौन से सेगमेंट तक है। ठीक है, तो फीमेल Reproductive System है कॉकरोच का सेकंड से सिक्स्थ सेगमेंट तक, या आ, मैं ये कह सकूं not female Reproductive System, मैं सिर्फ और सिर्फ ओवरी की बात करती हूँ। ठीक है, सेकंड से सिक्स्थ सेगमेंट तक इनकी जो ओवरी होती है they are very very large. Ovary कैसी होती हैं? बहुत बड़ी बड़ी से होती हैं और चौथे से छठवें सेगमेंट तक होती हैं। ठीक है, तो चौथे से सेगमेंट छठवें सेगमेंट तक बनाए हम लोग, आ जाइए। तो इनकी जो ओवरी है ना वो ऐसे लीफ शेप की आपको दिखाई देती है। ठीक है, कैसे दिखाई देती है? लीफ शेप की, not exactly like that but leaf shape की आपको दिखाई देगी। It is like that only. ठीक है, ये देखिए ऐसी लीफ शेप की दो ओवरीज होती हैं, बड़ी बड़ी सी ओवरी होती हैं। सेगमेंट बना लें क्या एक बार? हाँ मैडम सेगमेंट बना लीजिए, one two three four five six seven seven eight nine ten. ठीक है, तो इनके पास दो ओवरी होती हैं। अच्छा, एक ओवरी में थोड़ा सा और बड़ा बनाना चाहती हूं मैं, आ जाइए आ जाइए, अरे यार वही ठीक था क्यों, हम्म चलो वही ठीक है। तो इनके पास दो बड़ी बड़ी ओवरी होती हैं जो कि चौथे से छठवें सेगमेंट तक होती हैं। नाउ इनके पास होते हैं बच्चों, पता क्या अंदर ये जो ओवरी वाले स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, इनके पास होते हैं ऐसे long long thread like structure. कितने होते हैं? One two three four five six seven eight. ये क्या है अभी मैं बात करूंगी, इसमें भी एट बना लीजिए, one two three four five six seven eight. ठीक है, अब ये जो ओवरी है ध्यान से देखते जाइए, पहले लेबल कर लेते हैं। तो ये हो गई अपनी ओवरी। ठीक है, ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहे हैं इन्हें आप कहते हैं ओवेरियोल्स। क्या कहते हैं बच्चों इन्हें हम? ओवेरियोल्स। ओवेरियोल्स क्या बनाते हैं? ओवा बनाते हैं। और ओवा ओवेरियोल्स का नंबर कितना है? एट से नाइन तक, यहाँ लिखते हैं। ओवेरियोल्स का नंबर कितना है? ओवेरियोल्स का नंबर हो सकता है करीब आठ से नौ। ओवेरियोल्स का नंबर कितना हो सकता है? करीब आठ से नौ। ठीक है, ओवेरियोल्स का काम क्या है? Ova formation. What is the work of ovariole? Ovariole का काम होता है ओवा फॉर्मेशन। डन। तो हमारी फीमेल बॉडी में दो से इनकी जो ओवरी होती है वो बहुत ज़्यादा बड़ी होती है। ओवरी होती है दो से छः सेगमेंट में। इनके पास धागे नुमा संरचना पाई जाती है मेरे बच्चों, जो कि ओवा बनाने का काम करते हैं, करती है। ठीक है, करती करता जो भी है। चलो अब यहाँ से निकलेगी पाइप।
यहाँ से निकलेगी ये पाइप। इन पाइप्स का नाम क्या है बच्चों? इन पाइप्स का नाम है ओविडक्ट। इन पाइप्स का नाम क्या है? ओविडक्ट। अब इधर की ओविडक्ट और इधर की ओविडक्ट। अब बेटा क्या है कि ओवा तो दोनों ओवरीज को बनाना है, इधर वाली ओवरी को बनाना है, इधर वाली ओवरी को बनाना है, तो अल्टीमेटली ओवा जो बनाओगे उसको बाहर तो निकालना ही है, ठीक है। अच्छा, एक ओवेरियोल एक बार में एक ओवा बनाता है, तो एक, एक ओवरी के पास कितने ओवेरियोल हैं? आठ, तो दोनों के पास कितने हो गए? सोलह। तो अंडे कितने बन सकते हैं? बारह से सोलह। अब जरूरी थोड़ी है कि हंड्रेड परसेंट मैकेनिज्म एफिशिएंट ही रहे और सारे उतनी ही एफिशिएंसी से काम करें, ऐसा तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ज़रूरी, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि सारे मैकेनिज्म एफिशिएंटली काम हो, तो हो सकता है अगर कुछ ऊपर नीचे रह गया तो बारह से सोलह मान लेते हैं, ठीक है। तो एक ओवेरियोल एक ओवा बनाएगा, तो how many ova get formed? Eight इससे, एट इससे, तो सिक्सटीन हो गए। ये निकली ओविडक्ट यहाँ से, ये निकली ओविडक्ट यहाँ से, ठीक है। अब ये दोनों ओविडक्ट जो हैं ये हो जाएंगी ज्वाइन। चलो आ जाओ ज्वाइन कर लें, किसी और कलर से ज्वाइन करते हैं, देन यू विल रिमेंबर. चलो ये देखो, ये ज्वाइन हो गई, ठीक है, ये ज्वाइन हो गई और ये बना आपका वेजाइना, ठीक है। This is called as common oviduct. थोड़ा सा मैं इसको मोटा बनाऊंगी क्योंकि यहाँ पर मुझे एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है अभी, पता है कौन सा? नहीं नहीं, तुम जानते हो क्या? आओ बताती हूँ, उतना ही मोटा बना है। खैर लेट it be. इसे आप कहते हैं कॉमन ओविडक्ट। क्या कहते हैं बच्चों इसे हम? कॉमन ओविडक्ट, ठीक है। ये ओविडक्ट, ये ओविडक्ट दोनों ज्वाइंट हो गई तो इसे कहते हैं कॉमन ओविडक्ट, ठीक है। और ये है इसका, ये है इसकी वेजाइना, ठीक है, ये इसकी क्या है? वेजाइना, ठीक है। नाउ अब आगे और बात करते हैं, ध्यान से देखिए। इनके मेल के पास, इनकी सॉरी सॉरी मेल मेल बोल रही हूँ क्या मैं, फीमेल लिखना है बेटा, फीमेल के बारे में पढ़ रहे हैं हम लोग, ठीक है। इनकी फीमेल के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही ग्लैंड होती है जो कि इस प्रकार से ऐसे, जो कि इस प्रकार से पेड़ जैसी होती है, पता तुम्हें? ओह ओह ओह, जो कि कैसी होती है? पेड़ जैसी। It is like that only, highly branched gland, ठीक है, हाईली ब्रांच्ड ग्लैंड, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर एक बहुत ही ज्यादा ब्रांच्ड ग्लैंड पाई जाती है, ओके, दोनों साइड पाई जाती है। इस ग्लैंड का नाम होता है कौन सा gland? Collateral gland, collateral gland, ठीक है, क्या नाम है इसका? कोलेटरल ग्लैंड, ठीक है, ध्यान से समझते जाइएगा। इसका नाम क्या है? Collateral gland. डन, इतनी बात क्लियर हो गई। तो आपकी ओवरी कौन से सेगमेंट्स है? दो से लेकर छह सेगमेंट तक, ठीक है। इनके पास कौन सी ग्लैंड होती है? इनके पास होती है कोलेटरल ग्लैंड, ठीक है। ये कोलेटरल ग्लैंड की ओपनिंग हो गई। नाउ अब ध्यान से समझ, समझना बात को। ये है हमारे महाशय मेल, ठीक है, ये क्या है हमारे महाशय मेल। मेल ने अपना स्पर्मेटोफोर। हाँ हाँ हाँ, स्पर्मेटोफोर क्या होता है? एक ऐसा स्ट्रक्चर जिसके ऊपर तीन लेयर प्रेजेंट होती है। एक लेयर ये हो गई, ठीक है, फिर दूसरी लेयर ये हो गई, ठीक है, फिर तीसरी लेयर ये हो गई, ठीक है। तो मेल क्या है, स्पर्मेटोफोर को यहाँ पे देगा। अब मैं एक ही कलर यूज करूंगी क्योंकि फिर टाइम खोटी होगा। ये है आपका मेल, मेल क्यों लिख रही हूँ, स्पर्मेटोफोर लिख देती हूँ, मेल स्पर्मेटोफोर। ये क्या है आपका मेल स्पर्मेटोफोर। ये क्या है बच्चों, मेल स्पर्मेटोफोर। ये मेल स्पर्मेटोफोर, ये भी इनका जेनाइटल पाउच है, यहाँ पे आपको पता होना चाहिए, दोनों के पास होता है genital pouch. So this is the genital pouch, ये है इसका जेनाइटल पाउच, ठीक है। अब ये मेल स्पर्मेटोफोर जो कि कितने लेयर के हैं बच्चों, जो कि है तीन लेयर के, ठीक है। मेल स्पर्मेटोफोर कितने लेयर के होते हैं, तीन लेयर का, एक लेयर ये, एक लेयर ये, एक लेयर ये। ये जेनाइटल पाउच के पास आ गए हैं, यहाँ से कहाँ आ गए हैं, यहाँ आ गए हैं। अब क्या होगा पता है तुम्हें, ध्यान से सुनो क्या होगा। होगा क्या उसके पहले बारे में बाद में बात करेंगे, पहले एक और चीज बात करें, ध्यान से देखना। यहां पर, यहां पर ये जो आपको दिखाई दे रहा है कॉमन ओविडक्ट के पास, यहां पर एक पाउच लाइक, यहां पर एक पाउच लाइक संरचना होती है। ये देखो, ये एक पाउच लाइक संरचना होती है, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, ध्यान से समझना क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है। इसे हम कहते हैं स्पर्माथीका। देखो बच्चों ध्यान से समझना, स्पर्माथीका, स्पर्मथीका भी बोल सकते हैं। देखिए क्या है, दो, don't confuse with the spermatophore and spermatheca. Spermatophore is nothing, it is the group of sperm covered by three layer. Who makes the three layer बच्चों? द फर्स्ट कौन सी ग्लैंड थी वो? मशरूम ग्लैंड थी, मशरूम यूट्रिकुलर ग्लैंड थी। मशरूम ग्लैंड ने सबसे पहले उसके ऊपर पहला जो स्पर्म का गुच्छा था, ठीक है, उसने क्या किया, पहले तो उसको चिपका लिया, चिपकाने के बाद एक लेयर बना दी, ठीक है। ओके, फर्स्ट लेयर किसने बनाई थी? फर्स्ट लेयर हमारी यूट्रिकुलर ग्लैंड ने बनाई थी, जिसे हम मशरूम ग्लैंड कहते हैं। फिर जब वो निकल कर इजैकुलेटरी डक्ट में आया तो इजैकुलेटरी डक्ट ने दूसरी लेयर बनाई। फिर उसके बाद जब वो जेनाइटल पाउच में आया तो आपके पास एक ग्लैंड थी, कॉन्ग्लोबेट ग्लैंड, फैलिक ग्लैंड, जिसने तीसरी लेयर बनाई। तो एक स्पर्मेटोफोर में बेसिकली तीन लेयर होती है, ठीक है। समय आने पर the spermatophore will goes at the site of female, और फीमेल के आपको पता है कि दोनों जो कॉकरोच होते हैं वो पीछे पीछे से ऐसा रिप्रोड्यूस करते हैं। Basically male do not have any external genitalia, they have forms of external genitalia in the form of plates. कौन सी प्लेट्स होती हैं? काइटिनियस प्लेट होती हैं, टिटिलेटर, स्यूडोपेनिस, ये सब क्या है? दीज आर द गोनापोफाइसिस और which are made up of chitinous plate. They act as external genitalia but actually they are not, ठीक है। ओके, नाउ अब आपको ध्यान समझना है, ये spermatheca, what is the function of spermatheca, ध्यान समझना, what is the function of spermatheca. यहां पर आपको दिखाई दे रहा है एट द ओविडक्ट एरिया, यहां से आपको, अगर आपको मैं फीमेल का डायग्राम दिखाऊं ना, यहाँ पे शायद बना हो, फीमेल का डायग्राम मिल जाए शायद, हाँ लुक एट दिस, आ, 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 Spermatheca. Okay, listen to me. देखिए यहाँ पे अगर आपको दिखाई दे रहा हो ये वाला एरिया, ये वाला एरिया अगर आपको दिखाई दे रहा हो, विजिबल हो ये वाला एरिया, एनसीईआरटी खोल लीजिए आप, तो दोनों ओविडक्ट के एरिया पे स्पर्माथीका को बनाया गया है, ठीक है, दोनों ओविडक्ट के एरिया पे स्पर्माथीका को बनाया गया है। नाउ द क्वेश्चन इज कि ये स्पर्माथीका करता क्या है? देखो क्या करता है स्पर्माथीका, आ जाओ। ये स्पर्मेटोफोर जो है महाशय इधर आ गए हैं, तो तुम्हें क्या लगता है कि ये तुरंत अपने ओवा रिलीज कर लेगी क्या? अरे सोचो, अगर जेनाइटल पाउच के एरिया पर स्पर्मेटोफोर्स आ चुके हैं तो क्या फीमेल उसे तुरंत रिसीव कर लेगी? ना ना, फीमेल बोलेगी I will take my time, मैं अपने हिसाब से ही काम करूंगी, ठीक है। तो पता है क्या होगा, ये जो एरिया है ये टूट जाएगा। ध्यान से देखना, ये वाला जो एरिया है, जो उसकी स्पर्मेटोफोर के जो वॉल्स है ना बच्चों, वो टूट जाएंगे। तोड़ दो वॉल, ठीक है, ये तोड़ दिया वॉल, और ये जो सारे स्पर्म्स हैं ये रिलीज हो जाएंगे, ये रिलीज हो गए। और रिलीज होने के बाद then they will stored at spermatheca. Then what is the role of spermatheca बच्चों? The spermatheca will store the sperm for a while. जब तक वो रेडी नहीं हो जाती रिप्रोडक्शन के लिए तब तक वो उसे स्टोर कर सकती है। ये कहानी क्लियर हो गई? हाँ हाँ हाँ, ये क्लियर हो गया सबको। जैसा कि आप लोगों, अच्छा अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसा आपने एक्सटर्नल जेनिटेलिया पढ़ा था उसमें, वैसे इनके में भी होते हैं, इनके में भी काइटेनियस प्लेट्स होती हैं, ठीक है, इनके में भी काइटेनियस प्लेट्स होती हैं, तो टेंशन ना लीजिएगा। इनके में भी, क्योंकि अटैच तो भैया दोनों को होना है, ऐसा थोड़ी कि मेल अटैच होने आ गया फीमेल घूम रही इधर उधर ना, इनके में भी तो एक्सटर्नल जेनिटेलिया होगा। ओके, तो इनके में भी ये वाला जो पार्ट होता है, this is called as external genitalia, external genitalia. Female reproductive system ना, मेल फीमेल का, फीमेल का जो कॉकरोचेस होते हैं उनमें बड़ा सिंपल, बहुत सिंपल, बहुत ही सिंपल बच्चों, ठीक है। इतनी कहानी क्लियर हो गई सबको। अब समय आने पर क्या होगा पता है तुम्हें? आ जाओ आ जाओ आ जाओ, देखें क्या होता है समय आने पर। ओ हो हो हो, समय आने पर ये जितने भी ओवेरियोल्स ओवा बना रहे हैं, ये देखो, ये सब जेनिटल पाउच में अपने ओवा रिलीज कर देंगे, महाशय हैं ये, ठीक है। तो इनने अपना समय आ गया है इनका, या अब ये सोच रहे हैं कि फर्टिलाइज करेंगे, ठीक है। तो इनने क्या किया कि अपना जो है ओवा पूरा रिलीज कर दिया, ठीक है। और ये जो स्पर्माथीका है इसने अपना ये वाला पार्ट रिलीज कर दिया, which is called as sperm. Basically what is the means of spermatheca? Theca, don't compare and don't confuse with the spermatophore. Spermatophore is the structure which having the sperm, but spermatheca is the structure जिसके अंदर स्पर्म जो है स्टोर uh, होता है। Spermatophore is the cluster of sperm, ठीक है, but spermatheca is the storage structure which is found in the female body, ठीक है।
अब ये दोनों स्पर्म एंड ओवा हो गए। अब इनके बीच में क्या होगा? फर्टिलाइजेशन। क्या होगा? फर्टिलाइजेशन। और फर्टिलाइजेशन के दौरान बनेंगे हमारे पास क्या? फर्टिलाइजेशन के दौरान हमारे पास बनेंगे फर्टिलाइज्ड एग। पर फीमेल जो है वो इतनी ज्यादा इररिस्पॉन्सिबल नहीं है। फीमेल बोलेगी जेनिटल पाउच में हो रहा है फर्टिलाइजेशन, जब जेनिटल पाउच के वेस्टिबुलर पार्ट होता है वहां फर्टिलाइजेशन होता है, बात करेंगे। तो फीमेल इतनी ज्यादा इररिस्पॉन्सिबल नहीं है, फीमेल अपने फर्टिलाइज्ड अंडों को ऐसे ही नहीं जाने देगी। फीमेल अपने फर्टिलाइज्ड अंडों को एक केस में भरेगी जिसका नाम होता है ootheca. Now the question is कि हु विल रिलीजेस द ootheca. ठीक है, देखो ऊथीका कुछ नहीं है बेटा, ध्यान से समझो। पहले मैं यहाँ पे थोड़े से एक्सटर्नल जेनिटेलिया बना दूं, ये हो गया। नाउ अब आ जाओ, देखो ध्यान से। अब ये वाला जो पार्ट है देखो, ये जो कोलेटरल ग्लैंड है ना, ये इन फर्टिलाइजेशन हो गया, फर्टिलाइज्ड अंडे बन चुके हैं, ये हो गया फर्टिलाइज्ड एग। अब ये जो कोलेटरल ग्लैंड है महा-, महारानी हमारी, ये कोलेटरल ग्लैंड, ये देखो कोलेटरल ग्लैंड, ये अपना सिक्रीशन निकालेगी और ये कोलेटरल ग्लैंड इस फर्टिलाइज्ड एग के चारों तरफ, पिंक वन देखो, इस फर्टिलाइज्ड एग के चारों तरफ एक केस बना देगी जिसे हम कहते हैं ऊथीका, और इसके अंदर ये फर्टिलाइज्ड एग आराम से सोते रहेंगे। ठीक है, एक बार में, एक बार में करीब वन टाइम में करीब कितने ऊथीका बनते हैं? वन टाइम में करीब 9 से 10 ऊथीका बनते हैं, जिसमें करीब 14 से 16 एग्स पाए जाते हैं। फिर से समझिए, female has only one gland which is called as collateral gland. Collateral gland responsible for the secretion of the cover which is called as ootheca. ठीक है, इसके ये कहानी क्लियर हो गई। Then who will release the ootheca? Ootheca will releases by the, uh, collateral gland. ठीक है, फर्टिलाइजेशन कहाँ पे हुआ? जेनिटल पाउच में हुआ। तो टाइम आने पर स्पर्मथीका स्पर्म रिलीज कर देते हैं एंड ओवरी ओवर रिलीज कर देते हैं और दोनों के बीच में फर्टिलाइजेशन हो जाता है ऊथीका। हम ये देखिए यहाँ पे बनाते हैं, यहाँ पे आगे की बात करते हैं। So ootheca is nothing, it is the barrel shape structure which is made up of scleroprotein. ठीक है, ये कैसा स्ट्रक्चर है? बैरल शेप का स्ट्रक्चर है जो कि स्क्लेरोप्रोटीन का बना हुआ होता है। ठीक है, और इस स्ट्रक्चर के अंदर पाए जाते हैं फर्टिलाइज्ड अंडे जो कि सिगरेट शेप के होते हैं। डन, कितने के क्या होते हैं ये? ये सिगरेट शेप के होते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? इसे आप क्या कहते हैं? ऊथीका। क्या कहते हो बच्चों? ऊथीका। डन, ठीक है, कोई दिक्कत इसमें? So it is the barrel shape structure जिसके अंदर सिगरेट शेप की इलोंगेटेड फर्टिलाइज्ड अंडे पाए जाते हैं। ऊथीका के अंदर क्या होता है? Fertilised egg.
Fertilized egg, done, okay, fertilized egg हो गए, ठीक है। अब क्या होता है, ध्यान से समझना, अब क्या होगा। अब ये फर्टिलाइज्ड एग में होगा डेवलपमेंट। कैसा हो, क्या होगा बच्चों, डेवलपमेंट। डेवलपमेंट इनका कैसा होता है, इनडायरेक्ट। कैसा होगा, इनडायरेक्ट होगा, डन। इनका डेवलपमेंट कैसा होगा, इनडायरेक्ट होगा। अब इनडायरेक्ट होगा, ध्यान से समझते जाना। अब उसके बाद इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मतलब क्या होता है कि पहले एग बनेगा, देन लार्वा बनेगा, देन एडल्ट बनेगा। अब ऊथीका जो है, जैसे ही इसको फेवरेबल कंडीशन मिलेगी, ठीक है, ऊथीका को मेरे बच्चों जैसे ही क्या मिलेगी, फेवरेबल कंडीशन, ठीक है, क्या मिलेगी, फेवरेबल कंडीशन मिलेगी, ये नीचे आ जाएगा और अपने एग्स को हैच आउट कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हैच आउट हो जाएगा, पर क्या हो जाएगा, फेवरेबल कंडीशन, यहाँ पे थोड़ा मिटा देती हूँ मैं, यहाँ पे लिख देती हूँ एनवायरमेंट, सिर्फ इतना लिख देती हूँ ताकि गचर पचर ना मचे, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही उसे एनवायरमेंट मिलेगा फेवरेबल, वो अपने जो अंडे हैं उनको हैच आउट कर देगा, ठीक है। क्या कर देगा बच्चों मेरे, hatch out, hatching of egg, okay, hatching of egg, hatch out हो गया। क्या होता है भैया, ये अपने कहाँ पर देगा, सूटेबल एनवायरनमेंट में देगा, आ, मिट्टी अच्छी साफ सुथरी मिट्टी में देगा, ड्राई प्लेसेस में देगा, हमेशा उन जगहों पर अंडे देगा जहां पर शिकारी की, उसकी शिकारी की नजर इस पर ना पड़े, नहीं तो वो अंडे खा जाएगा, ठीक है। नाउ हैच आउट होने में कितना समय लगता है, अराउंड वन वीक। कितना समय लगता है बच्चों, अराउंड वन वीक, ठीक है, डन। एक बार में, ठीक है, हम ये मानते हैं कि एक बार में करीब चौदह से सोलह ऊथीका बनते हैं। एट वन टाइम कितने ऊथीका बनते हैं, आ, ऐसा ऐसा या ऐसा लिखते हैं, वन ऊथीका में, तो ये क्या हुआ, ऐसा लिखते हैं अपन, वन ऊथीका में कितने एग्स हो सकते हैं, नाइन टू सिक्सटीन, ठीक है, nine to sixteen fertilized egg हो सकते हैं, ठीक है। आ जाओ, अब उसके बाद क्या होगा बच्चों, इसमें ध्यान से देखना। अब उसके बाद क्या, हैचिंग ऑफ एग, ये हैंडराइटिंग समझ में आ रही है ना आपको, हैचिंग ऑफ एनवायरनमेंट इनका कैसा मिला, फेवरेबल एनवायरनमेंट मिला और हैचिंग ऑफ एग हो गई। नाउ अब इसमें होगा बच्चों क्या, ठीक है, हैचिंग ऑफ एग हो गई। अब इनमें होगा डेवलपमेंट, इनके इनमें क्या होगा बच्चों, डेवलपमेंट, ठीक है, ओके, डेवलपमेंट या इसी को आप कहते हैं मोल्टिंग, ठीक है, डन। तो एग हैच आउट हुआ, तो एग हैचिंग के बाद क्या निकले, ये निम्फ। क्या निकले बेटा, निम्फ। निम्फ कौन सी स्टेज है, निम्फ कौन सी स्टेज है, लार्वल स्टेज है। कैसी स्टेज है बच्चों, लार्वल स्टेज है, ठीक है। एग हैच आउट हुए, ठीक, या मोल्टिंग अपने को यहाँ पे भी लिखना था, खैर लेट इट बी, यहाँ पर अपन लोग ऐसा कर लेते हैं, अरे यार चलो, सो हमने एग हैच आउट किया और निकला lymph, nymph. Nymph is the larval stage, ठीक है। नाउ अब इसमें होगी बच्चों मोल्टिंग। इसमें क्या होगी? मोल्टिंग। ध्यान से समझते जाइएगा। Now what do you mean by moulting बच्चों? मोल्टिंग क्या होता है ये कहानी हमको जानना जरूरी है। देखिए, as we know that, as we know that कि हर जो Cockroach होता है उसके ऊपर काइटिनियस एक्सोस्केलेटन होता है जो कि डेड होता है। डन। अगर उसे अपने ऑर्गन या बॉडी पार्ट्स को बढ़ाना है तो बेचारा क्या करे, तो उसको क्या करना पड़ता है कि अपना जो एक्सोस्केलेटन है उसको तोड़कर बाहर निकालना पड़ता है। फिर वो अपना पूरे बॉडी पार्ट जितना उसको ग्रो करना कर लेता है और उसके ऊपर एक्सोस्केलेटन फिर से बना लेता है। So what is, what do you mean by moulting? क्या होता है मोल्टिंग? ध्यान से समझें क्या है moulting. Molting is, molting is nothing, it is the shedding of, shedding of, of exoskeleton, ठीक है। क्या होता है ये? शेडिंग ऑफ एक्सोस्केलेटन, ठीक है। तो जब भी आ, बहुत बार मैं ठीक है ठीक है बोलती हूँ तो बहुत सारे लोगों को अनोइंग और इरिटेटिंग लगता है, बट it just my कि मेरी आदत हो गई है तो मैं पर क्या करूँ, मैं मर जाऊँ, ठीक है। तो nymph is what, it is the larval stage. इसमें बहुत बार मोल्टिंग होती है, ठीक है, और ये एडल्ट में कन्वर्ट होते हैं। पर क्वेश्चन ये है कि कितने बार मोल्टिंग होती है? थर्टीन टाइम्स। क्वेश्चन आ सकता है कितने बार मोल्टिंग होती है? थर्टीन टाइम्स मोल्टिंग होती है और ये कन्वर्ट हो जाते हैं मेरे बच्चों एडल्ट में। क्या कहते हैं, किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? एडल्ट में। हमने निम्फ से एडल्ट बनाया, हमने क्या बनाया, हमने निम्फ से क्या बनाया, एडल्ट बनाया, ठीक है। इस प्रोसेस को हम by the process of moulting, इस प्रोसेस को हम लोग एक डाइसिस भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? एक डाइसिस भी कह सकते हैं। इस कहानी को हम मेटामॉर्फोसिस भी कह सकते हैं। What is the metamorphosis? It is nothing, it is the developmental stages of your life. It is nothing, it is the developmental stage of stages of life. Nymph is the larval stage of the cockroach, ठीक है। Once the ootheca getting hatch, जब भी उसको फेवरेबल कंडीशन प्लेस वगैरह मिलेगी, वो क्या करेगा कि अपने एग्स जो हैं उनको हैच आउट कर देगा। हैच आउट करेगा तो लार्वल स्टेज आएगी, लार्वल स्टेज आएगी तो उसे कहते हैं निम्फ। तेरह बार मोल्टिंग करने में, मतलब जब उस एक बार वो डेवलप हो गया, अपने ऊपर एक्सोस्केलेटन बनाया, ठीक है, फिर जब उसको और डेवलप होना है एक्सोस्केलेटन तोड़ा और डेवलप हुआ, फिर अपने ऊपर एक्सोस्केलेटन बनाया, तो तेरह बार वो अपनी आउटर कवरिंग को तोड़ता है और वो फिर एक एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। इस प्रोसेस को हम लोग थर्टीन टाइम्स शायद यहाँ पे जुड़ा हुआ लिख लिख गया है, थोड़ा ध्यान से देखना, थर्टीन, ठीक है। इस कहानी को हम मेटामॉर्फोसिस मोल्टिंग कहते हैं। अडल्ट, इनके अडल्ट को क्या कहते हैं? इनके अडल्ट को हम इमेगो कहते हैं।
क्या कहते हैं बच्चों? इमीगो, इमैगो, ठीक है, इमेगो, ठीक है, डन। इतनी बातें क्लियर हो गई। इसका स्क्रीनशॉट ले लो जरा सा। अब इनके जो एग्स होते हैं ना, उथीका में ध्यान समझो, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, अरे ये यहाँ पे क्यों लिख दिया, यहाँ पे लिखना 14 टू 6, यहाँ पे आपने लिखना है क्या बच्चों, यहाँ पे आपने लिखना है 14 टू 16 एग्स बनते हैं एंड करीब 9 टू 10 ऊथीका बनता है एक बार में। याद रखिएगा 9 टू 10 ऊथीका बनता है एक बार में, और जिसमें होते हैं 14 से 16 एग। एग कैसे होते हैं? एग्स होते हैं इलोंगेटेड। एग कैसे होते हैं? इलोंगेटेड, लंबे लंबे एग्स पाए जाते हैं इसमें, ठीक है, सिगरेट शेप के एग्स पाए जाते हैं। नाउ अब ये कहानी क्लियर हो गई, इमैगो किसको कहते हैं अपन? एडल्ट को कहते हैं। और है क्या ब्लैंक पेज मेरे पास? नहीं है क्या यार, चलो कोई बात नहीं, मैं थोड़ा और कोई काम चलाती हूँ, यहाँ वहाँ से जुगाड़ती हूँ ब्लैंक पेज, यहीं पे लिखती हूँ बच्चों, थोड़ा ध्यान से देखना। देखो अब डेवलपमेंट हो गया, इनका जो डेवलपमेंट है आ, वो कहलाता है पैरोमेटाबोलस, ठीक। कहाँ पे लिखूं, देखो यहाँ पर जगह नहीं है मुझे कोई और, यहाँ पे लिखती हूँ। देखिए ये देखिए, on an average female produce 9 to 10 ootheca containing 14 to 16 eggs, ठीक है। चलो डेवलपमेंट यहाँ पे लिखती हूँ। देखो बहुत सारे प्रकार के डेवलपमेंट इंसेक्ट्स में पाए जाते हैं, पर हमारे, हमें जिस डेवलपमेंट से मतलब है वो है कॉकरोच का डेवलपमेंट। कॉकरोच का जो डेवलपमेंट होता है वो होता है पॉरोमेटाबोलस, ठीक है। ये एक ऐसा अजीब सा वर्ड है मैडम, पॉरोमेटाबोलस क्या है ध्यान से देखना। पॉरोमेटाबोलस में दो चीजें हैं। देखो पॉरोमेटाबोलस डेवलपमेंट कैसा होता है, वैसे बहुत सारे टाइप का डेवलपमेंट है, पर इनका डेवलपमेंट कैसा है? इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट का मतलब ये है कि इनके पास बहुत सारे लार्वल स्टेज है, 13 लार्वल स्टेज है, फिर एडल्ट बनता है। तो इनका डेवलपमेंट कैसा कहलाता है, उसका कोई प्रोसेस होगा ना, उस प्रोसेस का कोई नाम होगा, उस प्रोसेस का नाम होता है मेरे प्यारे बच्चों पॉरोमेटाबोलस। पॉरोमेटाबोलस में का मतलब ये है कि लिविंग एनवायरनमेंट सेम है, ठीक है, लिविंग एनवायरनमेंट बस इतना लिख दूं क्या, इज सेम, ठीक है, but structure is different, but structure is different. ये लिखेंगे आप लोग कि कॉकरोच में जो 13 मोल्टिंग होती है which is called as metamorphosis, उसमें उन 13 डेवलपमेंटल स्टेज को, इस प्रोसेस को हम कहते हैं पैरा-, पॉरोमेटाबोलस डेवलपमेंट। इसमें एनवायरनमेंट सेम है, चाहे लार्वल कॉकरोच हो, चाहे निम्फ हो, चाहे इमैगो हो, ये दोनों एक ही एनवायरनमेंट में रहते हैं, पर इनका स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है। जैसे कि, जैसे कि ध्यान से देखना, लार्वल स्टेज में, लार्वा में मतलब निम्फ में, ध्यान से देखना, निम्फ में, ये एन, ये ई इस खुशी में लिख दिया मैंने, निम्फ में निम्फ में विंग पैड नहीं होते, निम्फ में विंग पैड नहीं होते, जबकि एडल्ट में विंग्स होते हैं, ठीक है। एक्चुअली विंग पैड मत लिखो, यहाँ पे लिखो कि इनमें विंग नहीं होते, विंग पैड्स तो लास्ट लार्वल स्टेज में होता है, ठीक है, विंग्स नहीं होते, जबकि एडल्ट में विंग्स होते हैं, ठीक है। तो आप क्या देख रहे हो कि कॉकरोच में स्ट्रक्चर में डिफरेंट डिफरेंस है। लार्वा जो है आ, वो कैसा है, वो कैसा है, उसमें स्ट्रक्चर में डिफरेंस है भाई। जो लार्वा में विंग्स नहीं, एडल्ट में विंग्स हैं, तो इट इज कॉल्ड एज, जब आपका लार्वा और एडल्ट दोनों एक ही एनवायरनमेंट में रहें पर उनका स्ट्रक्चर डिफरेंट हो, it is called as paurometabolous development. ऐसे बहुत सारे प्रकार के डेवलपमेंट पाए जाते हैं, ठीक है। अब आ जाइए, डेवलपमेंट कैसा, फर्टिलाइजेशन कैसा है बच्चों, इंटरनल। फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, जेनिटल पाउच में। डेवलपमेंट कैसा है, इनडायरेक्ट। कितनी लार्वल स्टेज है, तेरह। लार्वा को एडल्ट में कन्वर्ट कराने के लिए कितने बार मोल्टिंग करना पड़ेगा, एक्डाइसिस करना पड़ेगा, तेरह बार। What is the moulting, shedding of external, shedding of external exoskeleton, ठीक है, ये हो गया। नाउ अब क्या बताना है मुझे, इतनी कहानी क्लियर हो गई क्या, आ जाओ। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ, एक जो एडल्ट होता है अगर आप उसको नहीं मारो तो एडल्ट का जो लाइफ स्पैन होता है, एडल्ट का जो लाइफ स्पैन है वो कितना है, थ्री टू फोर इयर्स, इतना लाइफ स्पैन होता है एक कॉकरोच का, ठीक है, डन। अब हम बात करते हैं कि जितना टाइम लगता है एक मोल्टिंग से। अच्छा, एक और चीज जो मेरे से छूट गई है, जो सेकेंड लास्ट लार्वल स्टेज होती है, सेकेंड लास्ट यहां पे लिख देती हूं, second last larval stage, second last larval stage has wing pad. Second last larval stage has wing pad. Wing pad होता है, होता है, होता था उस पे, ठीक है। सेकेंड लास्ट लार्वल स्टेज जो होती है, जो कि बारहवीं लार्वल थर्टी सेकेंड वही हुई ना, बारहवीं लार्वल स्टेज जो होती है उसमें विंग पैड आ जाते हैं और लास्ट लार्वल स्टेज है वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है तो विंग्स बन जाते हैं। तो ये चीज भी आपको याद रखनी है, दैट्स इट, ठीक है। दो मोल्टिंग के बीच का जो टाइम होता है उसको हम कहते हैं स्टेडियम। स्टेडियम में बैठे बैठे मैच का इंतजार करते हो ना, तो वैसे ही दो मोल्टिंग के बीच का जो समय होता है उसको हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं स्टेडियम, ठीक है। तो ये कहानी आई थिंक क्लियर हो गई है कि एक बार में कितना उथीका बनाना है, नाइन से टेन उथीका बनाने हैं। एक उथीका में चौदह से सोलह एग होंगे, एग इलोंगेटेड होंगे। जो आपका उथीका होता है वो स्क्लेरोप्रोटीन का बना हुआ होता है, ब्राउन इन कलर होता है और ये ड्राई साफ सुथरी जगह पर गिरता है ताकि ये प्रेडेटर या भक्षियों से बचा रहे, ठीक है। डेवलपमेंट कैसा है, indirect. How many larval stage, thirteen larval stage, ठीक है। जो इनका लार्वा होता है उसको कहते हैं निम्फ, जो एडल्ट होता है उसको क्या कहते हैं, imago. That's it, female reproductive system is over बच्चों, ठीक है। तो ऐसे ही इनके में एक्सटर्नल जो जेनाइटल, ये जेनाइटल पाउच है, ठीक है, एक्सटर्नल जेनिटेलिया इन लोगों के पास भी होते हैं, ठीक है, क्योंकि ऐसा थोड़ी है कि <clears throat> जो है आ, मेल मरा जा रहा है, फीमेल को कोई मतलब ही नहीं है। देखो एक्सटर्नल जेनाइटल स्ट्रक्चर, ठीक है, एक्सटर्नल जेनिटेलिया गनोपोफाइसिस भी कह सकते हैं। अब सीधी बात यह है कि ऐसा थोड़ी होगा कि मेल ही मरा जा रहा है, घुसे जा रहा है फीमेल पे, फीमेल को कोई मतलब नहीं, फीमेल को भी साथ ही साथ अटैच होना पड़ता है। डन, इतना ही पढ़ना है। Female is the most simple. आपको पता है मेल कितना कठिन था, फीमेल कितना आसान है यार, कितना आसान है। कुछ नहीं था, दो ओवरीज थी, सेकंड टू सिक्स्थ सेगमेंट में थी, उसके पास आठ आठ ओवेरियोल थे, ठीक है, वो ओवा बनाते थे। उसके बाद स्पर्मेटोफोर मेल ने बनाया था जो जेनाइटल पाउच में रिलीज हो गया, पर फीमेल बोलेगी अभी मुझे फर्टिलाइज करने का मन नहीं है, जब मेरा मन करेगा तभी मैं करूंगी। वो स्पर्म को स्टोर कर लेगी, जो स्ट्रक्चर में स्टोर करेगी, उसका नाम है स्पर्मथीका, ठीक है, स्पर्मथीका। उसके बाद फीमेल का मन हो गया कि फर्टिलाइज कर लेते हैं, तो वो सारे जो अंडे हैं कितने बनेंगे, आठ हिस्से, आठ हिस्से, सारे अंडे जो है वो कहाँ निकलेंगे, सारे अंडे निकलेंगे आपके जेनाइटल पाउच में। स्पर्मथीका स्पर्म रिलीज कर देगा, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। फर्टिलाइजेशन के बाद उसके ऊपर केस बनाएगी, केस बनाने का काम करती collateral glands. Please always remember this. ये जो हिरन शेप की दिखाई दे रही है ना, it is called as collateral gland, जो कि कवर बनाने का काम करती है। तो फीमेल Reproductive System में कितना ओपनिंग है, एक एनस का हो गया, दो, अच्छा स्पर्मथीका कितने हैं, स्पर्मथीका कितने हैं, ये भी दो हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो दो कोलेटरल ग्लैंड हो गई, ठीक है। उसके बाद विजाइना हो गया, एनस हो गया, और आपकी को ये आपका स्पर्मथीका ओपनिंग हो गई, तो दो स्पर्मथीका ओपनिंग हो गई, दो कोलेटरल ग्लैंड की ओपनिंग हो गई, चार, एक हो गई वेजाइना ओपनिंग, पांच, तो पांच ओपनिंग पाई जाती है, और एक एनस, छह ओपनिंग पाई जाती है into the female reproductive system. चलो अब हम लोग थ्योरी पढ़ लेते हैं, आ जाइए थोड़ा सा देख लेते हैं क्या है कहती है हमारी थ्योरी। पहले मैं आपको एनसीईआरटी का डायग्राम दिखा दूं तो और आप क्लियर हो जाओगे, कहानी आपकी क्लियर हो जाएगी। सो लुक एट दिस, आपको देखो लीफ शेप की ओवरी दिख रही है जिसमें आठ ओवेरियोल्स दिखाई दे रहे हैं। दोनों ज्वाइन होते हैं ओविडक्ट से, जो इस जगह पर ज्वाइन होते हैं इसे कहते हैं कॉमन ओविडक्ट और विजाइना। इसके पास होता है स्पर्मथीका जो कि स्पर्म स्टोर करता है, ठीक है। इनके चारों तरफ ऐसे हिरन शेप की ग्लैंड होती है जिसे कोलेटरल ग्लैंड कहते हैं। इनके पास जेनाइटल चैम्बर होता है, जो वेस्टिब्यूलम वाला पार्ट आपको दिख रहा है, देखो जेनाइटल पाउच जो है आपने ऐसा बनाया था, ठीक है। इसके जेनाइटल पाउच के पास बस एक ऐसा एरिया होता है which is called as genital chamber. Genital chamber में स्पर्म अपना स्पर्म रिलीज कर देता है और ओवा अपना ओवा रिलीज कर देते हैं और फर्टिलाइजेशन होता है at the area of vestibulum, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मैंने ऐसा बताया है, but you should always remember this कि आपका जो वेयर इट इज, ठीक है, यहाँ पर इसके जस्ट नीचे एक जेनाइटल चैम्बर होता है, ऐसा दिल शेप का स्ट्रक्चर है, ठीक है, दिल शेप का स्ट्रक्चर है इस जगह पर, इस जगह पर दिल शेप का स्ट्रक्चर है। इस दिल शेप के स्ट्रक्चर में जो है स्पर्म एंड ओवा रिलीज होते हैं which is called as genital chamber. और इसका जो निचला हिस्सा होता है which is called as vestibulum, vestibulum में जाकर फर्टिलाइजेशन होता है।
डन, ठीक है। कोलेटरल ग्लैंड समझ में आ गई, जेनिटल चैम्बर समझ में आ गया, ओविडक्ट समझ में आ गया, ओवरी समझ में आ गया। मैंने आपको बाहर निकाल के दिखाया था, but you should always remember this कि जेनिटल पाउच है, जेनिटल चैम्बर में ये पूरा स्ट्रक्चर क्या है, जेनिटल पाउच। अपन ने जेनिटल पाउच किसको कंसिडर कर लिया है, ये है पूरा, हमने इसको जेनिटल पाउच कंसिडर कर लिया, तो अपन भी सही है बिल्कुल, ठीक है। अपन ने जेनिटल पाउच इसको कंसिडर कर लिया, उसने अलग से बना के दिखा दिया आपको जेनिटल पाउच, ठीक है। पर अपन को तो पता है कि हमेशा जेनिटल पाउच में ही रिप्रोडक्शन होता है, फर्टिलाइजेशन सॉरी होता है, और किस एरिया में होगा, वेस्टिबुलम में, ठीक है। तो अपन ने जेनिटल पाउच कैसा ड्रॉ कर लिया है, ऐसा, ठीक है, ऐसा, तो भी तो कोई टेंशन नहीं, it is genital pouch, यहाँ पर ये जेनिटल पाउच है, पर ये तो तुम्हें पता चल गया ना कि हमेशा फर्टिलाइजेशन कहाँ पर होगा, जेनिटल पाउच में होगा, at the area of vestibulum. Gonapophysis समझ में आ गया, स्पर्मेथीका सबको क्लियर हो गया, डन। थ्योरी देखते हैं क्या कहती है Reproductive System ऑफ फीमेल की। देखिए लगाया मैंने, ओके, ओवरी दिख रही है, वेजाइना दिख रहा है, देखो ये देखो स्पर्मथीका सबको क्लियर हो रहा होगा, गोनापोफाइसिस दिखाई दे रहे हैं, और ये आपका जेनिटल चैम्बर है जहां पर क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है। अब आ जाइए फीमेल Reproductive System के पास कितने होते हैं, दो बड़ी बड़ी लीफ शेप की ओवरीज होती हैं। कौन से कौन से सेगमेंट तक होती है बताइए, इसमें होते हैं करीब, ये कौन से से कौन से सेगमेंट तक है, दो से लेकर छह सेगमेंट तक है, ठीक है। ईच ओवरी के पास कितने ओवेरियल ट्यूब्यूल होते हैं, आठ आठ, ठीक है। इसके पास क्या होते हैं, ओवा बनाते हैं। ओविडक्ट, अच्छा दोनों ओवरी से क्या निकलती है, ओविडक्ट। ओविडक्ट जो है बीच में ज्वाइन हो जाती है, जो कि क्या बनाती है बाद में, वेजाइना बनाती है, ठीक है। वेजाइना कहाँ ओपन होता है, जेनिटल चैम्बर में ओपन होता है। Genital chamber is made up of two things, ठीक है। Genital chamber is actually genital pouch, इसको ऐसा बनाते हैं अपन। देखो यहाँ पर वेजाइना खुल रही है, वेजाइना कैसे बनती है बेटा बताएंगे मुझे, वेजाइना कैसे, थोड़ा सा और साफ बनाती है तो आपको और क्लियर हो जाएगा। देखो यार ये क्या हो गया, मिट जा मेरे भाई, चलो। सो सपोज दैट ये आपका क्या है, जेनिटल चैम्बर है, ठीक है, ठीक। ये क्या है आपका वेस्टिब्यूलम, ये क्या है आपका वेस्टिब्यूलम, ठीक है। ये है आपका जेनिटल चैम्बर। तो जेनिटल पाउच का ऊपर वाला हिस्सा होता है जेनिटल चैम्बर और नीचे वाला हिस्सा होता है आपका वेस्टिब्यूलम। इस स्ट्रक्चर को आप क्या कहते हैं, जेनिटल पाउच कलेक्टिवली। अब यहां पर क्या ओपन होता है, यहां पर ओपन होती है वेजाइना, ठीक है। अब वेजाइना क्या निकालेगी, एग। वेजाइना क्या निकालेगी, एग। और यहीं पर एक स्ट्रक्चर होता है ना जो याद है आपको, which is called as spermatheca. ये क्या है बच्चों, स्पर्माथीका, ठीक है, ओके। स्पर्माथीका क्या रिलीज करेंगे, स्पर्म, और इनके बीच में क्या हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन, और क्या बन जाएंगे, ऊथीका, और ऊथीका बाद में यहाँ रिलीज हो जाएगा। डन, बस इतनी सी कहानी है जो आपको समझानी है। मेरी बात जो है तो समझ जाओ, नहीं तो करो अपनी मनमानी है, ठीक है। Now oviduct of each ovary unite, दोनों ओवरी ओविडक्ट जो यहाँ से आ रही है ये दोनों यूनाइट होंगे और बनाएंगे वेजीना, जो कि जेनिटल चैम्बर में खुलेगा। जेनिटल चैम्बर जो है वो कहाँ खुलेगा, वेस्टिबुलम में खुलेगा।
A pair of spermatheca present in the sixth segment, छठवां जो सेगमेंट होता है वहीं पर प्रेजेंट होते हैं पेयर ऑफ स्पर्मथीका, ठीक है। Open into the genital chamber, देखो दो ही बनाए ना, जो कि कहाँ खुल रहे हैं, जेनाइटल चैम्बर में खुल रहे हैं कि नहीं खुल रहे हैं, तो फर्टिलाइजेशन हमेशा कहाँ होगा, जेनाइटल चैम्बर के वेस्टिबुलम एरिया में। डन, ठीक है, ये कहानी क्लियर हो गई। नाउ फर्टिलाइजेशन देखिए, sperms are transferred through the spermatophores, ठीक है, ध्यान से समझो क्या होता है कि स्पर्म्स जो है वो स्पर्मेटोफोर, जो तीन लेयर होती हैं स्पर्म्स के ग्रुप के आगे, स्पर्म बॉल के ऊपर जो चारों तरफ लेयर होती हैं वो टूट जाएँगी, ठीक है, और वो जा जो है कहाँ स्पोर स्टोर हो जाएँगी, it is, it will store into the spermatheca, ठीक है। उसके बाद दोनों के बीच में क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। फर्टिलाइजेशन के बाद फीमेल अपने एग को ऐसे यत्र तत्र सर्वत्र नहीं बिखेरेगी, वो एक कवर में बाँध लेगी which is called as ootheca. On an average एक बार में नाइन से टेन ऊथीका प्रोड्यूस होते हैं, जिसमें चौदह से सोलह एग पाए जाते हैं, ठीक है, डन, ओके। नाउ देखो ये ऊथीका का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको, this is the structure of ootheca. Now so ये कहानी आपको क्लियर हो गई ना, डन, ठीक है, ओके। डेवलपमेंट देखते हैं, देखिए डेवलपमेंट कैसा है, पॉरोमेटाबोलस। देखो मैंने अपने मन से कुछ भी चीज नहीं पढ़ाई तुम्हें, तुम्हारे एनसीईआरटी में एक एक लाइन लिखी है, ये समझ गए आप लोग। इसका मतलब ये है कि developmental through the nymphal stage. पर पॉरोमेटाबोलस में आपने क्या समझना है, पॉरोमेटाबोलस आपको डेवलपमेंट में आपको मैंने नहीं लिखा था फिर भी समझा दिया कि एनवायरनमेंट सेम है बस स्ट्रक्चर डिफरेंट है। Larva do not have the wings but the adult have wings, look at this, ठीक है, this is the nymphal stage. Nymph look very much like adult, ठीक है, निम्फ दिख बिल्कुल एडल्ट जैसा ही रहा है, एनवायरनमेंट भी सेम है पर विंग्स नहीं है, ठीक है। Nymph grows by moulting thirteen times to reach the adult form, ठीक है, तेरह बार उसको अपना एक्सोस्केलेटन शेड करना पड़ेगा तब वो एडल्ट बनेगा। Next to last nymphal stage has the, ये देखो बोला ना मैंने, यही लिखा था मैंने वहाँ पे कि जो सेकंड लास्ट होती है निम्फल स्टेज उसके पास विंग पैड्स आ जाते हैं, बट विंग्स सिर्फ किसके पास रहते हैं, एडल्ट कॉकरोच के पास। किसके पास रहते हैं बच्चों, एडल्ट कॉकरोच के पास। नाउ आपकी एनसीईआरटी क्या कहती है वो ध्यान से सुन लो। पूरा अभी तक जो कॉकरोचेस के मैंने लेक्चर लिए हैं ये आपकी एनसीईआरटी की समरी है, आप देख लोगे तो कहानी आपको बिल्कुल पाँच मिनट में स्ट्राइक कर जाएगी। जो मैंने आपको सात आठ घंटों में पढ़ाया है, आठ मिनट से भी कम की कहानी है। देखिए, the body of cockroach, we are talking about the American cockroach, the zoological name is Periplaneta americana. Female clear हो गया ना सबको? फीमेल में कुछ नहीं, फीमेल तो हलवा है, हलवा, ठीक है। It is covered by the chitinous exoskeleton, ठीक है, बॉडी में काइटिनियस एक्सोस्केलेटन होता है। इनकी बॉडी तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है, हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन। इनकी बॉडी सेगमेंटेड होती है, ठीक है। Segmented bear joint, segments bear, bear jointed appendages, क्योंकि कॉकरोच ऑर्थ्रोपोडा का मेंबर है। ऑर्थ्रोस का मतलब होता है ज्वाइंटेड लेग्स, तो इनका जो लेग्स है उसमें बहुत सारे ज्वाइंट होते हैं, टीबियोटार्सल ज्वाइंट आप लोगों ने पढ़ा है बहुत सारे ज्वाइंट्स के बारे में, दैट इज वाई, और इनका जो पैर होता है वो थोरेक्स से जुड़ा हुआ रहता है, तो कहीं ना कहीं से बहुत सारे इनमें जॉइंट्स होते हैं। That is why we considered cockroach into the arthropoda, uh, जो है phylum. Next, there are three segments of thorax, each bearing a pair of walking legs, two pairs. हाँ, तो थोरेसिक जो सेगमेंट है, कितने थोरेसिक सेगमेंट कितने थे? तीन। तीन सेगमेंट में इनके पास पैर कितने थे, लेग्स कितने हैं? तीन, जबकि विंग्स कितने हैं? दो। विंग्स कौन-कौन से थोरेसिक सेगमेंट में है? विंग्स हैं आपके पास टी टू और टी थ्री में, ठीक है, टी वन में नहीं है, फर्स्ट थोरेसिक सेगमेंट में नहीं है। तो याद रखिए कि तीनों सेगमेंट में सबके पास जो है लेग्स होते हैं, ओके, और दो पेयर विंग्स होते हैं, जिसमें विंग्स किसके पास है? टी टू और टी थ्री में। One pair of each and second third segment, देखो लिखा भी वही चीज है, ठीक है, सेकंड वाले थोरेक्स और थर्ड वाले में। There are ten segment in the abdomen. Abdomen में कितना सेगमेंट है? दस सेगमेंट है। कोई विंग और कोई पैर एब्डोमिनल सेगमेंट में नहीं होता। उसके बाद एलिमेंट्री कैनाल इनकी वेल डेवलप्ड होती है, कंप्लीट होती है, शुरू होती है माउथ से, खत्म होती है एनस पे, ठीक है। इनके पास बहुत सारे माउथ पार्ट्स होते हैं, लेबियम, लैब्रम, मैक्सिला, मैंडिबल, ठीक है। आ, बहुत बात ठीक है ठीक है बोलती हूँ क्यों, ओके। सो, uh, कहाँ थे? Alimentary canal is well developed with a mouth surrounded by the mouth parts. इसमें क्या क्या होते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम में? इनके पास फेरिंग्स होता है, इसोफेगस होता है, crop. Crop is the storage structure into the cockroach. Gizzard is the grinding structure into the cockroach. They have midgut, ठीक है, they have midgut. It is the area of complete digestion and the absorption. Some of the absorption is going to take place by the ileum only, like water and some uric acid, but exactly like water. But most of the absorption is done by the midgut, and they have hindgut which open into the anus. There are, uh, hepatic caeca, hepatic caeca found at the junction of foregut and midgut, ठीक है। Uh, midgut and uh, <coughs> midgut और फोरगट के बीच में एक ऐसे जॉइंट, ऐसे लंबे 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 ब्लाइंड ट्यूब्यूल्स होते हैं which is called as hepatic caeca. Hepatic caeca जो है they will release some digestive juices into the midgut, ठीक है, आप लोग पढ़ेंगे उसको। Uh, releases the digestive juices into the midgut, so the four final digestion always been takes place into the midgut. Now there is another extension present in between the midgut and hindgut which is called as Malpighian tubule. Malpighian tubule is open into the hindgut, but it is always in the exposure of hemolymph of the body. So any type of excretory waste अगर आपके hemolymph में घूम रहा है, it will absorb the hemolymph uric acid, मतलब यूरिक एसिड खींच लेगा और उसके बाद उसे हिंडगट में मिला देगा। So the function of Malpighian tubule is the excretion और the secretion and excretion, ये पढ़ाया मैंने आपको, और the function of hepatic caeca to release the digestive juice into the midgut, ठीक है।
इसके बाद बाद इनमें सलाइवरी ग्लैंड भी प्रेजेंट होती है जो कि नियर द क्रॉप होती है, ये पढ़ाया मैंने आपको, इसोफेगस के पास भी होती है। द ब्लड वेस्कुलर सिस्टम इनका ओपन टाइप का होता है, इनका जो हार्ट होता है वो ट्यूब्यूलर होता है, बॉडी में डॉर्सल हिस्से में होता है, थर्टीन चैम्बर्ड होता है, ओपन प्रकार का सर्कुलेटरी सिस्टम है, फिर भी रेस्पिरेटरी सिस्टम और सर्कुलेटरी सिस्टम का कोई रिलेशन नहीं है इसमें। इसमें जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है वो अभी पढ़ेंगे उसके बारे में। सर्कुलेटरी सिस्टम का गैसेज एक्सचेंज में कोई रोल नहीं है, सर्कुलेटरी सिस्टम का बस न्यूट्रिशन के ट्रांसफर में रोल होता है इसमें। ओके, क्यों नहीं है? क्योंकि इनमें जो रेस्पिरेशन होता है वो नेटवर्क ऑफ ट्रैकिया से ओपन होता है। The trachea open through the spiracle. इनकी बॉडी में ऐसे पाइप जो है, सपोज दैट ये बॉडी है तो बॉडी में ऐसे पाइप प्रेजेंट होते हैं, the pipe is open by the opening called as spiracles. इसे आप क्या कहते हो बच्चों? स्पाइरिकल। तो स्पाइरिकल के थ्रू ओपन होती है and it will take the oxygen from the outside and deliver directly to the muscle. इनकी बॉडी में ब्लड के थ्रू ट्रांसफर नहीं होता है, जैसे आपकी बॉडी में होता है ना, सर्कुलेशन किसके थ्रू होता है? ब्लड के थ्रू होता है। इनकी बॉडी में नहीं होता। इनकी बॉडी में ट्रांसपोर्टेशन, अगर इनको ऑक्सीजन चाहिए ना तो वो ट्रैक्यूल्स जो होते हैं, जो ब्रांचेज हैं पाइप्स की, वो डायरेक्टली मसल में जुड़ी होती है, डायरेक्ट देती जाती हैं और कार्बन डाइऑक्साइड लेती जाती हैं। अपने साथ कहानी है कि अपना ट्रांसपोर्टेशन ब्लड के थ्रू होता है, तो अपना circulatory system and respiratory system is related, पर इनके साथ ऐसा नहीं है। इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम इंडिविजुअली काम करता है और सर्कुलेटरी सिस्टम जो है इंडिविजुअली काम करता है, क्योंकि इसलिए सर्कुलेटरी सिस्टम अगर जो है वो गैसेस ट्रांसपोर्ट में इन्वॉल्व नहीं होता, क्योंकि ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि रेस्पिरेटरी सिस्टम अकेले ही इस पूरे बॉडी को ऑक्सीजन दिया जा रहा है। उसके बाद इनके बॉडी में जैसे हमारा नर्वस सिस्टम जो होता है, इनका बॉडी में सब उल्टा ही काम है। जैसे अपना हार्ट सामने होता तो इनका पीछे है, अपना नर्व कॉर्ड पीछे होता तो इनका आगे है, ठीक है। अपना नर्व कॉर्ड जो होता है वो हॉलो होता है तो इनका सॉलिड होता है। तो इनका जो नर्व कॉर्ड होता है वो गैंग्लियोनेटेड होता है, मतलब ऐसे बीडेड स्ट्रक्चर होता है, उसमें गैंग्लियो के गैंग्लियंस जो होते हैं, which is the group of nerves, ऐसा लगेगा कि माला जैसा है। Okay, nervous system is represented by the segmentally arranged ganglia and ventral nerve cord. Okay, तो इनकी बॉडी में जो इनका नर्वस सिस्टम होता है उसमें बहुत सारे ग्रुप ऑफ नर्व्स होते हैं। दीज ग्रुप ऑफ नर्व्स जो होते हैं दे आर अटैच टुगेदर, एक गैंग्लिया अटैच बाय दूसरे गैंग्लिया अटैच बाय तीसरे गैंग्लिया, ऐसे ही बहुत सारे गैंग्लियाज होते हैं, ठीक है, जो पूरे बॉडी में वेंट्रल साइड की ओर फैले होते हैं। इन गैंग्लिया से निकलती है नर्व्स जो पूरे बॉडी में जाती हैं और सिग्नल को ट्रांसपोर्ट करती हैं। इनके पास रिप्रोडक्शन तो अभी अभी हम लोगों ने खत्म किया। इनके पास एक पेयर टेस्टिस होता है जो कि चौथे से सेगमेंट, चौथे से छठवें सेगमेंट में होता है और ओवरी दो से छह सेगमेंट होती है। इनका फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है इन द जेनाइटल पाउच, ठीक है। फीमेल जो होती है वो एक बार में नौ से दस ऊथीका प्रोड्यूस करती है। Ootheca is what? It is the covering, it is the barrel shape covered structure which contain the fertilized egg, ठीक है। ओके, फर्टिलाइज एग मतलब वही डेवलप होकर एम्ब्रियो बनाएंगे। जब ये फटता है तो ये अपने लार्वा को बाहर करता है, which is called as nymph. Okay okay, एक जो <clears throat> ऊथीका होता है वो करीब छः, चौदह से सोलह एग्स को या निम्स को बाहर करता है। That's it. ठीक है, तो this is all about the reproductive system of the cockroach and summary of the cockroach. We have completed each and every point from your NCERT. ठीक, we have covered everything from cockroaches. I don't think so कि इसके बाहर कोई सवाल आएगा। I hope you learned and enjoyed the lecture. So this is all about the cockroach. In the next class, I will tell you something about different chapter. क्या है वो हम next class में बात करेंगे। सरप्राइज है, कुछ तो सरप्राइज रखो जीवन में। So this is all about the reproductive system of the cockroach. पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए, हमेशा ये याद रखिए कि <clears throat> मैं एक थॉट आपको बताती हूँ, हर टीचर हर बच्चे को पढ़ा नहीं सकता। हो सकता है कि कुछ बच्चों को प्रॉब्लम होती हो, प्लीज़ आप अपने डाउट्स लिखिए, अ, मुझे बताइए आपको क्या समझ में नहीं आता, मैं आपको वो सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। और इवन मैं इलेवेंथ वाले जो मेरे बच्चे हैं उनको मैं डाउट्स बताती भी हूँ, तो अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ मुझे बताया करिए, मैं उसको सॉल्व करूँगी। पर ऐसी कोई भी चीज़ आप ना लिखें कि जो है कि ये नहीं समझ में आता, पर क्या नहीं समझ में आता, हमको कुछ समझ में नहीं आता, ऐसा कभी नहीं होता बेटा। अगर हम डेढ़ घंटे का लेक्चर लगा रहे हैं तो हमें आधे घंटे की चीज़ ना समझ में आए, पर ह्यूमन बीइंग के अंदर इतना ग्रास्पिंग पावर होता है कि कुछ नहीं समझ में आने पर भी कुछ कुछ समझ में आता है। तो ये ना लिखो कि कुछ नहीं समझ में आता है तो तुमको किसी से समझ में नहीं आएगा, मुझसे नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखनी है आपको। कोई डाउट हो तो प्लीज़ मुझसे पूछो, मैं आपको बताऊंगी। So this is about the cockroach, this is all about the cockroach, cockroaches. See you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.